स्टार्ट करते हैं हमारा इलेवेंथ ऑफ जनवरी का thehindu newspaper analysis. हम लोग कल वाले टॉपिक्स का पहले रिवीजन करेंगे, कुछ वन लाइनर currentaffairs करेंगे, कुछ Major Highlights, कुछ टॉपिक्स को डिटेल में कवर करेंगे, दो तीन एडिटोरियल्स हैं और उसके बाद एथिक्स का जो केस स्टडीज़ है। आज एथिक्स की लास्ट केस स्टडीज़ हम लोग कवर करेंगे 2013 की, फिर कल से हम लोग 2014 वाला पेपर स्टार्ट करेंगे। इलेवेंथ ऑफ जनवरी के कुछ वन लाइनर currentaffairs हैं, उन्हें कवर कर लेते हैं। जैसे कि अल्जाइमर की एक नई ड्रग आई है, उसको लेकर के पूछा जा रहा है कि क्या वो इतनी कंपेलिंग होगी, क्या वो इतनी यूजफुल होने वाली है। तो यूएस का फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन है, उन्होंने रिसेंटली एक फास्ट ट्रैक अप्रूवल दिया था। अल्जाइमर डिजीज़ क्या होती है, बेसिकली इसके अंदर मेमोरी लॉस हो जाता है। क्यों? क्योंकि हमारे ब्रेन के अंदर ना एक एमिलॉयड प्रोटीन होता है, उसको बिल्डअप हो जाता है, उसके कारण एक टाउ करके एक प्रोटीन होता है, उसकी डेवलपमेंट स्टार्ट हो जाती है। तो एमिलॉयड और टाउ के अलावा भी बहुत सारे बायोलॉजिकल, जेनेटिक, लाइफस्टाइल और एनवायरमेंटल फैक्टर्स होते हैं जिनके कारण अल्जाइमर डिजीज़ हो सकती है। अफ्रीका का एक मिनी ग्रिड्स प्रोग्राम है, उनका बेसिकली काम ही ये है कि वहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी को स्केल अप करना, उसमें कुछ कमर्शियल इन्वेस्टमेंट इंक्रीज़ करना। तो इस तरह के मिनी ग्रिड के प्रोग्राम्स लाने से क्या फ़ायदा होगा, एक तो उनकी कंट्री बेस्ड अप्रोच है, एंड बहुत इंपॉर्टेंट ये कि साउथ साउथ कोऑपरेशन होगा। साउथ साउथ मतलब जो इक्वेटर के सदर्न साइड में जो कंट्री थी ना, सदर्न हेमिस्फीयर में, उनका कोऑपरेशन। तो बेनिफिट की बात ये की जा रही है कि लाइफ टाइम में वो लोग दे आर एमिंग कि 74,200 टन का कार्बन डाइऑक्साइड के एमिशन के इक्वल वो इसमें चीज़ें सेव कर पाएंगे। मिनी ग्रिड्स क्या होते हैं, ये कुछ भी नहीं है, वो इलेक्ट्रिसिटी जनरेटिंग सिस्टम ही है, बस ये डिसेंट्रलाइज होते हैं और ये कंट्री के जो नेशनल ग्रिड होता है ना उसके साथ सिंक अप नहीं होते। तो अगर इस तरह की मिनी ग्रिड से पावर कनेक्ट की जाएगी ना, तो तकरीबन 265 मिलियन लोगों को 21 कंट्रीज़ में 2030 तक इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड हो जाएगी। तो एक डिसेंट्रलाइज मेथड है। देन जो ओजोन लेयर है उसकी बात की जा रही है कि अगले 40 सालों के अंदर ओजोन की फुली रिकवरी हो सकती है। तो रिसेंटली एक अमेरिकन मीटरोलॉजिकल सोसाइटी की मीटिंग हुई थी 8 जनवरी को, वहाँ पर जो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में लिए गए हमारे जो टारगेट्स थे उनको अचीव करने की बात की जा रही थी। तो यूनाइटेड नेशन के एक पैनल ने कुछ डेटा प्रेजेंट किया था। उन्होंने कहा था कि जो 1980 में जो हालत थी, जो सिचुएशन थी हमारे ओजोन की, अगर हमें उस वैल्यू तक जाना है तो वो सेम चीज़ 2040 तक पूरे वर्ल्ड के लिए अवेलेबल हो जाएगी और वही सेम लेवल, वही सेम स्टेटस हमारे ओजोन लेयर का ओवर द एंटार्क्टिक रीजन 2066 तक थोड़े से और टाइम लगेगा और आर्कटिक रीजन में 2045 तक ही हो जाएगा। तो वो ऐसा क्यों कह पा रहे हैं कि 2060 तक हमारा पूरा का पूरा ओजोन जो है फुली रिकवर हो जाएगा एज पर द नाइनटीन एटीज़ की जो वैल्यूज़ थी। तो उन्होंने कहा कि इसमें ना स्ट्रेटोस्फेरिक एरोसोल इंजेक्शन का इस्तेमाल किया जा रहा है। अभी क्या होता है ये एरोसोल, इसमें अगर आप देखोगे हमारा जो अपर लेयर होता है ना एटमॉस्फेयर का, उसमें कुछ सल्फेट पार्टिकल्स का स्प्रे किया जाएगा। अगर आप देखोगे तो ये काइंड ऑफ पैराशूट जा रहा है, तो बड़े-बड़े कैनन्स है, गन्स वगैरह भी होती हैं, तो उसमें अपर लेयर में सल्फेट पार्टिकल्स का ये लोग स्प्रे करते हैं। उससे क्या बेनिफिट मिलता है, वो ना एक बैरियर की तरह काम कर जाता है। If you can just look at this diagram ना, तो ये आप लोगों को देख रहे हो कि यहाँ से सनलाइट नीचे आ रही है, तो ये जो था एक पैराशूट की हेल्प से स्प्रे किया गया था ना सल्फेट पार्टिकल्स, अब ये सनलाइट जो था ना यहाँ से आने की जगह ऊपर रिफ्लेक्ट होकर ऊपर चले गए दोबारा से। तो ये क्यों किया जाएगा? तो बेसिकली इनको अराउंड ट्वेंटी किलोमीटर की हाइट पे फ्लाई किया जाएगा एंड तकरीबन ट्वेंटी फाइव टन्स तक का ये वेट कैरी कर सकते हैं। इसमें बेसिकली एक तो वो एरिया जहाँ पर सनलाइट में अंदर मतलब जो हमारी अल्ट्रावायलेट रेज होती है ना, उसमें भी ए बी सी तीन कैटेगरीज होती हैं। तो उसके अकॉर्डिंगली जहाँ हमें लगेगा कि यहाँ पर नुकसान ज़्यादा हो रहा है, उस पर्टिकुलर एरिया में सल्फेट पार्टिकल्स को एटमॉस्फेयर में डाल के सनलाइट को रिफ्लेक्ट कर दिया जाएगा। और फ्यूचर में हो सकता है कि ये टेक्नोलॉजी से हम लोग अपनी ग्लोबल वार्मिंग को भी कहीं ना कहीं कंटेन कर पाएंगे। तो ये कुछ तीन के आसपास हमारे वन लाइनर currentaffairs थे जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए। अब हम लोग अपने आज के कुछ मेजर न्यूज़ हाईलाइट्स को कवर करते हैं। एक तो यूनियन कार्बाइड का केस, ये वाला टॉपिक हम लोग पूरा डिटेल में देखेंगे। तो जो डिटेल वाले हैं वो तो मैं अलग से आपको डिटेल में बताऊंगा ही। जोशीमठ का पूरा जो क्राइसिस हुआ था उसको भी डिटेल में देखेंगे। पेरू में जो कि साउथ अमेरिकन एक कंट्री, वहाँ पर एंटी गवर्नमेंट को लेकर के कुछ प्रोटेस्ट चल रहे थे। और आप लोगों को पता होगा कि कल भी हम लोगों ने देखा था कि ब्राज़ील में भी कुछ एंटी गवर्नमेंट को लेकर के प्रोटेस्ट की बात की जा रही थी, क्योंकि वहाँ पर रिसेंटली नए प्रेसिडेंट का इलेक्शन हुआ था। This topic we have is acid attack case, poison attack, poison act invoked. हम लोगों ने प्रोबेबली पाँच छः दिन पहले, चार पाँच दिन के आसपास की बात है, हम लोगों ने ये एसिड अटैक के बारे में कवर किया था। तो एन सी आर बी का डेटा अगर हम लोग रिकॉल कर पाएंगे, as per the N C R T, N C R B का डेटा टू थाउजेंड इलेवन से लेकर के और टू थाउजेंड ट्वेंटी तक की हम लोग बात करते हैं ना, तो नंबर ऑफ़ केसेस जो है वो इंक्रीज़ हुए हैं एसिड अटैक के। और हम लोगों ने ये भी देखा था कि बांग्लादेश जो है ना, वहाँ पर ही उन्होंने एसिड अटैक के इंसिडेंट्स को ना कवर कर लिया था ईजिली। और उसमें ये पाया गया था कि उन्होंने ना जिन जिन लोगों को लाइसेंस मिलते हैं एसिड वगैरह सेल करने के, उनके लाइसेंसिंग के ऊपर रेगुलेशन को इम्प्रूव कर दिया था। एंड इंडिया में मोस्टली जो केसेस पाए गए थे ना, उसमें ये पाया गया था कि रूरल एरियाज़ और जो सेमी रूरल एरियाज़ होते हैं ना, वहाँ पर ही इंसिडेंसेस ज़्यादा देखने को मिलते हैं। और किस टाइप के इंसिडेंसेस देखने को मिलते हैं, मोस्टली केसेस के अंदर ये पाया गया था एन सी आर बी के डेटा में कि there is a male person and there is a counterpart, there is a female person. तो मेल कभी किसी फीमेल को अपने लव प्रपोजल के लिए जब अप्रोच करते हैं एंड जो फीमेल जो है उनको डिनाई कर देती है, तो उसका एक रिवेंज टाइप में वो उनके ऊपर एसिड अटैक करते हैं। अभी जो ये टॉपिक दोबारा से न्यूज़ में आया था, इसमें बात की जा रही थी कि रिसेंटली जो अटैक हुआ था उसमें किसी ने इस तरह के एसिड वगैरह को ऑनलाइन परचेज़ किया था फ्लिपकार्ट से। तो वही चीज़ देखी जा रही है कि किस तरीके से फ्लिपकार्ट पर से उन्होंने ऐसे प्रोडक्ट को परचेज़ कर लिया, तो फ्लिपकार्ट पर इस तरह के आइटम जो हैं क्यों बेचे जा रहे हैं। तो थोड़ा सा आपको बस आइडिया होना चाहिए कि एसिड अटैक जो है ना सोशल इश्यूज़ में कवर होता है। आगे देखते हैं, आगे तरफ बढ़ते हैं। तो जी ट्वेंटी की एक मीटिंग हुई है रिसेंटली। अब जी ट्वेंटी तो पूरे साल भर चलेगा, तो जी ट्वेंटी तो टेंशन मत ही लेना। पहले मैंने कई बार कवर करा दिया था दिसंबर में, बट आगे भी कवर कराते चलेंगे।
Blackbuck वाला इसको थोड़ा सा डिटेल में देखते हैं। डिटेल वाले मैं अलग से एक एक कराऊंगा, अभी मैं उसे ऊपर ऊपर के हाईलाइट्स बता रहा हूँ। ये editorial lesson from the Russia Ukraine war, not necessary to study as of now. The beginning of India's cultural renaissance, ये भी हम लोग देखेंगे अभी। ये वाला जो है ना, barking up the wrong tree, ये हम लोग कल कवर करेंगे, और ये होमोसेक्सुअलिटी का भी कल कवर करेंगे। एक दिन में सारे एडिटोरियल वगैरह होने लगे तो बहुत टाइम लगेगा। ये stalemate between Telangana and Andhra Pradesh, ये भी हम कल कवर करेंगे। आज हम लोग ये देखेंगे आरबीआई ने जो लॉकर्स होते हैं ना उनको मैनेज करने के लिए गाइडलाइंस रिलीज़ की थी, और यूनियन गवर्नमेंट ने एक मैसेज भेजा फॉर यूनिटी एंड कॉन्फ्लुएंस, तो ये सेंट्रलाइजेशन और डिसेंट्रलाइजेशन यूनियन ऑफ स्टेट्स का आर्टिकल है, ये भी आज कवर करेंगे। देन हाँ ये देख लेते हैं इसे, constitution bench to take up section 6 of the citizenship act for the pre preliminary determination. अब हमारा जो सिटीजनशिप का एक्ट है ना 1955 का, अक्सर ऐसा देखा गया कि प्रीलिम्स के अंदर आपके सिटीजनशिप से क्वेश्चंस इतने नहीं आए हैं, मतलब बहुत ही रेयर हैं, और बाकी इसमें इंपॉर्टेंस तो है इसकी। अब हमारा जो सिटीजनशिप एक्ट है ना उसमें एक सेक्शन ए ऐड किया गया था, उसमें बात की गई थी कहीं ना कहीं उसमें जो असम अकॉर्ड हुआ था ना 1985 का, उसके कुछ प्रोविजंस ऐड किए गए थे। तो असम अकॉर्ड में क्या किया गया था, उन्होंने एक 6 साल का एजिटेशन किया गया था असम के अंदर। तो उन्होंने कहा था कि बहुत सारे इलीगल इमिग्रेंट्स हैं जो असम के एरिया में आ चुके हैं और उन लोगों को आप लोग सिटीजनशिप ना दो। तो उन लोगों के पास डॉक्यूमेंट्स भी नहीं थे और मोस्टली जो लोग आए थे वहाँ बांग्लादेश से आए थे। तो सिक्स ए के अंदर ना जो फॉरनर्स थे ना जो एंटर कर गए थे असम में बिफोर जनवरी फर्स्ट 1966, उनको तो स्टेट का ऑर्डिनरी रेजिडेंट कंसिडर कर लिया गया था, तो उनके पास सारे राइट्स होंगे। लेकिन जो लोग आए थे एक जनवरी उन्नीस सौ छियासठ नाइनटीन सिक्सटी सिक्स से लेकर के और 25 मार्च 1971 के बीच में, उनके पास राइट्स सारे होंगे, ऑब्लिगेशंस भी होंगे, सिर्फ ये कि उनके पास वोटिंग का राइट नहीं होगा फॉर टेन ईयर्स। तो सुप्रीम कोर्ट ने भी रिसेंटली बोला था कि हम इसी सेक्शन ए को थोड़ा सा अभी कंसिडर करेंगे एंड प्रिलिमिनरी डिटर्मिनेशन किया जाएगा कि ये ठीक है या नहीं है। फिर एक ही टॉपिक है हमारे पास नेशनल प्रोग्राम को लेकर के कि no change in the air quality in most cities covered by the national programme. अब चार साल हो चुके हैं, ये ना topic two thousand I think twenty या ट्वेंटी वन में मेंस में आया था, I am not able to recall exactly, but mains में आया था पूरा नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम के बारे में। और अगर आप लोग देखोगे 2022 के मेंस में फोटोकेमिकल स्मोक के ऊपर क्वेश्चन आया था। अब मोस्ट लोगों को उसमें पता भी नहीं होगा फोटोकेमिकल स्मोक क्या होता है, और उसमें गॉथेनबर्ग एक प्रोटोकॉल है जो 1999 का था, उस पर भी क्वेश्चन रेज किया गया था। तो कहीं ना कहीं ये जो फोटोकेमिकल स्मोक वाला टॉपिक था ना, ये हमारे एयर पोल्यूशन से कनेक्टेड था। So every year alternate year पे टॉपिक्स जो है वो थीम पे, उसी थीम पर चल रहे होते हैं। तो चार साल हो चुके हैं, चार साल पहले हमारा एक नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम आया था। ये इंडिया की पहली नेशनल पॉलिसी थी जहाँ पर हम लोग एयर पोल्यूशन को कर्ब करने की बात कर रहे थे। और उन्होंने कहा कि एयर क्वालिटी जो है ना वो सिर्फ 49 आउट ऑफ 131 डिस्ट्रिक्ट्स इतनी ही इंप्रूव हुई, यानी कि हम कह सकते हैं कि ऑलमोस्ट वन बाई थर्ड इंप्रूवमेंट है।
एनसीएपी के प्रोग्राम के अंदर उन्होंने कवर किए थे 132 सिटीज़ जो मोस्ट पॉल्यूटेड हैं और जिनको हम लोग बोलते हैं कि नॉन अटेनमेंट सिटीज़। तो इनको डिफाइन किया गया था कि वो सिटीज़ जिनकी air quality national ambient air quality standard से मैच नहीं करती हैं। तो ये जो प्रोग्राम था ना हमारा नेशनल, अ, क्लीन एयर प्रोग्राम, इसका एम था कि जो भी हमारे पॉल्यूशन के लेवल्स हैं ना उनमें 20 से 30% तक का रिडक्शन करना है। और दो तरह के हमारे पॉल्यूटेंट पार्टिकल्स थे, मेजरली पी एम 2.5 में और पी एम टेन के अंदर। और हम लोग इसमें जो बेस लेवल लेने वाले थे वो 2017 का लेंगे। अब जो पी एम 2.5 होता है ना, ज़्यादा स्मॉल पार्टिकल्स होते हैं, ज़्यादा डेंजरस होते हैं एंड इनकी मॉनिटरिंग करना भी थोड़ा सा मुश्किल ही होता है। तो जो एजेंसी जिन्होंने रिसेंटली ये रिपोर्ट दी थी which is like C R E A, तो सेंटर रिसर्च ऑन एनर्जी, तो इन्होंने का एस्टिमेट किया था कि दे विल इंडिया को अभी अराउंड 300 और भी मैनुअल एयर क्वालिटी के मॉनिटरिंग स्टेशंस लगाने की ज़रूरत है। एंड जो गोल है एन सी ए पी का वो है 1500 का बाय 2024। अभी तक सिर्फ 180 स्टेशन इंस्टॉल किए गए हैं पिछले 4 सालों में। तो ये प्रॉब्लम है इम्प्लीमेंटेशन का इशू। एंड पी एम 2.5 का, पी एम टेन भी बहुत हार्मफुल होता है, लेकिन पी एम यानी कि पर्टिकुलेट मैटर जो होते हैं बहुत ही छोटे पार्टिकल्स होते हैं। जनरली आप लोग देखोगे अगर एन सी आर रीजन में तो आप लोगों को दिख जाएंगे बहुत जगह पर मो-, वो मॉनिटरिंग स्टेशंस लगे हुए होंगे या फिर आपको कहीं ना कहीं वो बोर्ड्स दिखाई दे जाएंगे जहाँ पर पी एम 2.5 की रीडिंग आ रही होती है कि average, severe, poor, very poor करके, इस तरह से। देन मूविंग अहेड, ये जोठी जो, जोशीमठ वाला टॉपिक तो हम लोग करेंगे ही आज डिटेल में। NHRC का भी डिटेल में कवर करेंगे। हाँ, एक ही कॉन्फ्रेंस होने वाली है to discuss the relations between judiciary and legislature. तो ये eighty third all India presiding officers conference होने वाली है। इसमें हमारे वाइस प्रेसिडेंट भी होने वाले हैं और हमारे जो लोकसभा के स्पीकर हैं ओम बिरला जी भी होंगे। तो जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर्स होंगे डिस्कस करेंगे कैसे लेजिस्लेचर एक इफेक्टिव रोल प्ले कर सकता है एंड किस तरीके से हम एम ये भी है डिस्कशन इस बात पे भी किए जाएंगे कि जो भी हमारे लेजिस्लेचर, लेजिस्लेचर होता है ना उसको सबको एक डिजिटल संसद प्लेटफॉर्म पे लेके आना है, सिंगल प्लेटफॉर्म पे। तो ये अभी जो कॉन्फ्रेंस हो जाएगी ना, ये भी वेंसडे को स्टार्ट होगी, तो उसके बाद मतलब जब आज ही होगी इलेवेंथ जनवरी को, पर अभी तो सिर्फ इंट्रोडक्टरी बात आई थी तो मैंने आपको बता दिया, इसको हम लोग कवर करेंगे। अब बात ये कि ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर ना मार्च में इंडिया में आने वाले हैं। तो कुछ समय पहले हमारे प्राइम मिनिस्टर जब गए थे उन्होंने रिक्वेस्ट भी की थी। तो होने वाला क्या है ना, तो उनका मेजरली एम यही होने वाला है कि कुछ पॉलिटिकल व्यूज़ हैं उनके, जो इंडिया के, अ, हमारा जो ई सी टी ए था ना, economic cooperation and trade agreement, उसको वो फर्दर बूस्ट करना चाहते हैं। तो आज ही ऑस्ट्रेलिया और इंडिया का जो ट्रेड एग्रीमेंट है वो भी इन्फोर्स कर दिया जाएगा। तो ऑस्ट्रेलिया की बिजनेसेस के लिए बड़ी अपॉर्चुनिटीज़ है इंडिया के अंदर। एंड और भी कई चीज़ें पता चली हैं, काफ़ी कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से काम किया जा रहा है। एंड कुछ चेंज ऑफ गार्ड भी हुआ था कैनबरा के अंदर, जो एल्बनीज गवर्नमेंट थी उन्होंने एक सिक्योर लेजिस्लेटिव एंडोर्समेंट किया था लास्ट नवंबर में। इसके अलावा ई सी टी ए के अलावा जो इंडिया ऑस्ट्रेलिया का, अ, इंडिया एंड ऑस्ट्रेलिया ने एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट भी किया था यूके के साथ लास्ट ईयर।
और उसके अलावा ही इज़ लाइक, मतलब ये जो मिस्टर जो प्रेसिडेंट उनके आने वाले हैं ना एंथनी अल्बनीज, तो जो प्राइम मिनिस्टर है, सॉरी प्राइम प्रेसिडेंट बोल दिया गलती से। अब इंडिया के अंदर जी ट्वेंटी मीट भी हो रही है, तो जो भी जी ट्वेंटी के मेंबर्स हैं, कंट्रीज़ हैं, और उसके अलावा जो इन्वाइटीज़ होते हैं उनके मिनिस्टर्स वगैरह इंडिया में आते रहेंगे। तो for the year 2023 foreign ministry के लिए काम बहुत ज़्यादा है। हर शहर के अंदर कोई ना कोई इवेंट होने वाला है पूरी कंट्री के अंदर, एंड स्टार्ट हो ही चुका है। बिरसा मुंडा जी ने पहले उसकी मीटिंग स्टार्ट भी कर दी है। तो let's see how it rolls out further. बस आपको एक अपडेट देना था। वैसे ऑस्ट्रेलिया के साथ अभी रिसेंटली जो हमारा क्वेश्चन आया था मेंस में, वो आया था अबाउट क्वाड, जो कि India, Australia, Japan and U S A, ये चारों क्वाड का पार्ट है। 2021 के मेंस में क्वेश्चन आया था। मूविंग अहेड फर्दर, हमारे पास और कोई टॉपिक बचा है नीचे? नहीं, और कोई नहीं बचा। तो अब जो टॉपिक हमारे डिटेल में कवर करने वाले हैं उनको देख लेते हैं। हमारे टेंथ जनवरी वाले टॉपिक्स को एक बार रिवाइज कर लेते हैं। कल हम लोगों ने बात की थी कि जब हमारी गवर्नमेंट रिन्यूएबल एनर्जी को लेकर बात कर रही है, उसमें एक मेजर चीज़ हम लोगों ने देखी थी, स्टोरेज ऑप्शंस में शॉर्टेज। देन मध्य प्रदेश के हाई कोर्ट ने कहा था कि जो अभी जिनको हम लोअर कोर्ट्स बुलाते हैं, फ्यूचर में उनको हम लोग लोअर कोर्ट्स ना बुला करके बल्कि डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स का एक दर्जा देना है, कोर्ट बुलाना है उनको। एंड जो सबॉर्डिनेट कोर्ट्स थे उनको ट्रायल कोर्ट्स बुलाना, तो बेसिकली उनकी डिग्निटी को रिस्टोर करना है। महाराष्ट्र के अंदर जो गवर्नमेंट कॉलेजेस थे वहाँ पर जो स्टूडेंट्स होते हैं एम बी बी एस वाले, उन्हें एक कुछ रूरल, अ, ट्रेनिंग के लिए भेजा जाता है रूरल एरियाज़ में डेपुटेशन में। तो कुछ लोग उसमें नहीं जाना चाह रहे थे, मोर मतलब ऑलमोस्ट 66% लोगों ने मना किया था। उसको लेकर के बहुत सारे स्टूडेंट्स ने फ़ाइन भी फिल किया, फ़ाइन भी सबमिट किया था। तो 27 करोड़ के आसपास का कलेक्शन हुआ था फ़ाइन का। इंडिया में कोविड के बाद जो इन्वेस्टमेंट्स होती हैं वो 71% तक इंक्रीज़ हुई थी। एंड चाइना के ब्लैक मार्केट के अंदर फेक कोविड की मैक्सी मेडिसिन बिक रही थी जो इंडिया के द्वारा मैन्युफैक्चर की गई थी। Then we talked about corruption कि सुप्रीम कोर्ट ने रिसेंटली दिसंबर में नीरज दत्ता वाले केस में कहा था कि जो लोग, जो पब्लिक सर्वेंट्स होते हैं ना, उनमें अगर कोई करप्शन का चार्ज लगेगा ना, तो उसमें जो प्रूफ और जो एविडेंस सबमिट करने का जो स्टेटस था, जो बार था, उसको थोड़ा सा कम किया, यानी कि ना अब किसी को भी करप्ट चार्जेस में कन्विक्ट कर पाना ईजी हो जाएगा। एंड, uh, उन्होंने बहुत सारे एग्जाम्पल दिए थे, खास करके आई ए एस और I P S की सर्विसेज के अंदर इस तरह की चीज़ें देखने को मिलती हैं। एंड, uh, जो ऑथर थे उन्होंने ये कहा था कि it's very difficult to end the corruption but definitely we can be optimistic about it. फिर कल हम लोगों ने बात की थी कि ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट किस तरीके से केरला के वायनाड में रिसेंटली इंक्रीज़ हो रहा था। रीजंस यही देखे गए थे कि वहाँ पर जनरली ह्यूमन पॉपुलेशन इंक्रीज़ हो रही है, जानवरों के लिए हैबिटेट का लॉस हो रहा है, क्रॉपिंग पैटर्न्स चेंज हो रहे हैं, जानवर आते हैं, इंसान हमारी क्रॉप्स वगैरह को डिस्ट्रॉय कर देते हैं, एट ह्यूमन बींग्स पे अटैक करते हैं, कैटल वगैरह को लेके चले जाते हैं। तो अगर हम लोग इसमें बेसिकली सोसाइटी और गवर्नमेंट दोनों मिलके काम करें, फॉरेस्ट कंजर्वेशन में काफ़ी इफेक्टिव तरीके से काम करना पड़ेगा, पार्टिसिपेटरी प्रोग्राम्स होंगे तो ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट को रोका जा सकता है। तो ये जो सारे अटैक्स देखने को मिले थे रिसेंटली, ये केरला के भी जो नदर्न रीजन था केरला का, वहाँ पर ज़्यादा देखने को मिले थे।
अच्छा, उसका रीज़न आप लोग सोच कर देखना, मतलब this is very interesting to know कि अगर हमारा ये सदर्न इंडिया है तो दिस इज़ समवेयर जहाँ पर केरला है यहाँ पर, और केरला के भी अगर नदर्न रीजन में मिल रहे हैं तो ऐसा क्या है नदर्न रीजन के अंदर केरला का, तो आप देखोगे कि ये पूरा जो रीजन है ना, this is Kerala, Tamil Nadu, Karnataka, तो you can say that like इन तीन स्टेट का जो ट्राइंजक्शन है ना, ये बायोडाइवर्सिटी के मामले में काफ़ी डेंस एरिया है यहाँ पर, और हमारे biosphere reserves, wild life sanctuaries, national parks इस रीजन में काफ़ी हैं, जिनमें आपके प्रीलिम्स के क्वेश्चन पहले आ भी चुके हैं, तो इसके बारे में थोड़ा जानने की कोशिश कीजिएगा आप। Then we talked about prosperity, prosperity through philanthropy. तो billionaires like Gautam Adani, they can help increase farmers income by funding solar trees on their farms. तो Gautam Adani, who is basically the second, third most richest person in Asia and third richest person in the world, तो उनके बारे में बात की जा रही थी। कल हम लोगों ने एग्जाम्पल देखा था कि कैसे अजीम प्रेम जी ने अपनी हाफ वेल्थ को डोनेट करने की बात की थी। एंड इंडिया में बात ये की जा रही थी कि they people this can they can जो बिलियनर्स होते हैं और अदानी जो पावर है वो पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट रिन्यूएबल एनर्जी पे बहुत इन्वेस्ट कर रहे हैं लोग, क्योंकि फ्यूचर में रिन्यूएबल एनर्जी की बहुत रिक्वायरमेंट होने वाली है। तो एक आइडिया था कि ये लोग इंडिया के अंदर जो फार्मर्स होते हैं उनके लिए जो सोलर फार्म्स में लगाने वाले पैनल्स होते हैं उनको फंड कर सकते हैं, ताकि किसान अपनी क्रॉप के साथ साथ सोलर, एक, एक नया टर्म दिया गया था सोलर क्रॉप के बारे में, जैसे कि solar can be third crop also for the farmers. तो उसी खेत में वो फसल भी उगा सकते हैं, उसी खेत में वो सोलर पैनल्स भी लगा पाएंगे कुछ ऊंची हाइट पर, ताकि इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो जाए। एक केस स्टडी भी हम लोगों ने यहाँ पर देखी थी। Then this was the how you can end your answer. ये कुछ देखा था हम लोगों ने कल। अब हम लोग आज का स्टार्ट करते हैं इलेवेंथ ऑफ जनवरी का। अब टॉपिक है हमारे पास, we won't pay a farthing more says the Union Carbide. अभी यूनियन कार्बाइड क्या है और ये किस बात को पे करने की कर रहे हैं? तो गवर्नमेंट ने रिसेंटली कुछ बात की थी कि जो Bhopal Gas Tragedy हुई थी ना 1984 में, उसमें जो कंपनी थी उसका नाम था यूनियन कार्बाइड इंडिया लिमिटेड। उसमें अब वो कार लीक वगैरह लीकेज वगैरह हुई थी इथाइल, अ, मिथाइल आइसोसाइनाइड की, तो बहुत सारे लोगों की डेथ भी हो गई थी। तो गवर्नमेंट ने कुछ कंपनसेशन की डिमांड की थी। अभी कंपनसेशन की डिमांड को बाद में फर्दर इंक्रीज़ किया गया था। उन्होंने कहा था कि उसके जो आफ्टर, आफ्टर इफेक्ट्स हैं बाद में देखने को मिल रहे थे, तो उसी को लेकर के यूनियन कार्बाइड ने कहा था कि हम लोग और पेमेंट नहीं करेंगे। वो तो थी वेरी बेसिक न्यूज़ हमारी। हमको आगे और चीज़ कवर करनी है, वो है कि ट्रेजेडी क्या हुई थी। ट्रेजेडी ये हुई थी दिसंबर 3 को 1984 में, यानी कि सर्दियों की बात है। इसके ऊपर एक मूवी भी आ चुकी है जो, अ, राजपाल यादव है ना, उनकी थी, छोटी सी मूवी आई थी। I have seen that movie and it's very wonderful movie. उसको देख के आपको समझ में आ गया एग्जैक्टली क्या हुआ था वहाँ पर। और ये सच में बहुत शॉकिंग इंसिडेंट था, क्योंकि 1984 की बात है, काफ़ी पुरानी बात है, तो हम लोग उतना वैल्यू देते नहीं ना, क्योंकि जो भी लोग इस वीडियोज़ को देख रहे हैं सब लोग प्रोबेबली नाइनटीन नाइन्टीज़ के बॉर्न हैं सब हम लोग।
तो मिथाइल आइसोसाइनाइड की गैस लीक हो गई थी एक प्लांट से जिसको ऑपरेट किया जा रहा था यूसीआईएल के द्वारा भोपाल में। अब गैस के कारण आसपास के जो भी डेंसली पॉपुलेटेड नेबरहुड्स वगैरह थे ना, उसमें हज़ारों लोगों की मौत हो गई थी। डेटा ये बताता है कि अराउंड 5295 लोगों की डेथ हुई थी और 5.68 लाख के आसपास लोगों को नुकसान हुआ था। फाइनल डेथ का जो टोल एस्टिमेट किया जा रहा है 15,000 से 20,000 किया जा रहा है। कुछ हाफ ए मिलियन लोग सर्वाइव कर गए थे, उनको कुछ रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स थी, आइज़ में इरिटेशन थी, ब्लाइंडनेस भी हो गई थी एंड और भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स हुई थी। स्टडी से पता चला था कि जो babies born to the women who are expose to gas, यानी कि फीमेल्स जिनको उस गैस का कुछ टॉक्सिक कंजम्पशन हो गया था, उसके बाद उन्होंने जब किसी बच्चे को जन्म दिया था ना, उनमें कंजेंशियल मैलफॉर्मेशंस देखने को मिले थे। कंजेंशियल मैलफॉर्मेशंस मतलब का मतलब होता है कि जब वो यूट्रस में थे ना, तब उनके कारण ही या फिर उनको prenatally at birth sometimes maybe later in infancy उनमें ना कुछ फंक्शनल एनॉमलीज आ गई थी। कंजेंशियल का मतलब ये होता है कि basically when it get carried away further, तो मदर को जो नुकसान हुआ था ना, उसका कारण जो बच्चे का जो जन्म हुआ था ना, उनको भी नुकसान देखने को मिला था। तो ये कंजेंशियल मैलफॉर्मेशन ना सिर्फ इंडिया की Bhopal Gas Tragedy में ही नहीं, अगर आप लोग देखोगे 1945 में जो वर्ल्ड वॉर टू एंड हुआ था, तो जापान के अंदर भी जो एटॉमिक बॉम्ब्स ड्रॉप किए गए थे ना, उसमें जापान में भी ये चीज़ हुई थी। वहाँ पर भी कंजेंशियल मैलफॉर्मेशन देखने को मिली थी। कई जनरेशन तक ऐसा चलता रहा था कि जो विमेन थी उन्होंने जिन बच्चों को जन्म दिया था, they were born with all those injuries and all those symptoms. Government का क्या रिस्पॉन्स रहा था भोपाल की ट्रेजेडी में? गवर्नमेंट ने एक भोपाल गैस लीक एक्ट निकाला था 1985 में, जिसने अलाउ किया था कि to act as legal representative for the victims. Supreme court ने कुछ गाइडलाइंस बनाई थी फॉर द मनी के लिए। जो फैमिलीज थी डेड की, उनको दिए गए थे तकरीबन 1 लाख से 3 लाख रुपए। इसके अलावा जो फुली या फिर पार्शली डिसेबल थे उनको 50,000 से 5 लाख तक, और जिनको टेम्प्रेरी इंजरी मिली थी उनको 25,000 से 1 लाख रुपए तक देने की बात की गई थी। जून 2010 में बहुत सारे फॉर्मर एम्प्लॉय जो थे यूनियन कार्बाइड के, जो कि indian नेशनल थे, इनको कन्विक्ट भी किया गया था for causing the death by negligence, और उनको 2 साल की सज़ा भी दी गई थी। हालांकि इन बाकी सब, इन लोगों को बाद में बेल पर रिलीज़ भी कर दिया गया था। अब हमारे लिए जानना यहाँ पर इंपॉर्टेंट ये है कि मिथाइल आइसोसाइनाइड, मिथाइल आइसोसाइनाइड एक कलरलेस हाईली फ्लेमेबल लिक्विड होता है जो इवेपोरेट हो जाता है बहुत क्विकली। इसमें शार्प और पंजेंट, पंजेंट का मतलब होता है इट्स लाइक थोड़ी सफोकेटिंग सी स्मेल होती है इसकी, और इसको जनरली इस्तेमाल करते हैं हम लोग अपने पेस्टिसाइड्स के अंदर, है ना, और ये पॉलीयूरेथीन फॉर्म होता है उसमें प्लास्टिक्स में इस्तेमाल करते हैं। अगर इसको हम प्रॉपरली मेंटेन करेंगे तो सेफ भी होता है, लेकिन ये हीट को लेकर के ना काफ़ी हाईली रिएक्टिव है। अगर इसमें वाटर वगैरह से कॉन्टैक्ट में लेके आते हैं तो उसके कारण एक हीट रिएक्शन भी हो जाता है। केमिकल का रिएक्शन बेसिकली हेल्थ पर क्या इम्पैक्ट होते हैं, तो अल्सर वगैरह, photophobia, respiratory issues, anoxia, persistent abdominal pain, genetic issue, बहुत सारी प्रॉब्लम्स है भाई। विजुअल मेमोरी का इशू, मतलब पूरी की पूरी बॉडी में कुछ भी नुकसान हो सकता है आपका।
लॉन्ग टर्म के इम्पैक्ट्स भी होते हैं, कंजंक्टिवाइटिस हो जाता है, लंग इन्फेक्शन हो जाता है, प्रेगनेंसी का नुकसान हो सकता है और इन्फेंट मोर्टेलिटी बढ़ जाती है, क्रोमोसोमल एबनॉर्मलिटीज़ हो जाती हैं, impaired learning and many more things. तो ये सारी चीज़ें होने लग जाती हैं because of the methyl isocyanate. अच्छा, इंपॉर्टेंट ये था कि Bhopal Gas Tragedy हुई थी 1984 में। आपको एक और भी बात ध्यान में रखनी है, हमारा एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट 1986 में आया था, तो इस एक्ट का आने का भी बहुत हद तक यही इम्पैक्ट था because of Bhopal gas tragedy. अब इसमें, अ, बात ये भी की गई थी कि जस्टिस संजय कृष्ण कौल, जो कि हेड जज, जो कि लीड जज हैं 5 मेंबर बेंच के, उन्होंने कहा था कि government was walking a slippery slope by seeking to reopen the settlement after 30 years through a curative petition. यहाँ पर जो वर्ड है ना क्यूरेटिव पिटिशन, 30 साल के बाद इस केस को दोबारा खोला जा रहा है। आपको पता चलना चाहिए कि क्यूरेटिव पिटिशन क्या चीज़ होती है। इसका जो ओरिजिन हुआ था ना, तो वो तो काफ़ी पहले हो चुका था अशोक हुर्रा केस में 2002 में। क्वेश्चन था whether an aggrieved person is entitled to any relief against the final judgment. अगर फाइनल जजमेंट आ चुका है तो उसके बाद भी कोई रिलीफ दिया जा सकता है क्या, even after the dismissal of the review petition. Okay, objectives क्या होते हैं कि किसी भी तरीके से जस्टिस का मिसकैरेज नहीं होना चाहिए और प्रोसेस का अब्यूज़ नहीं होना चाहिए। कॉन्स्टिट्यूशनल बैकग्राउंड क्या है, जो कॉन्सेप्ट हमारे क्यूरेटिव पिटिशन का, उसको सपोर्ट मिलता है आर्टिकल 137 का। It provides that in the matter of laws and rules, जो कि हमारे आर्टिकल 145 के अंदर आते हैं, सुप्रीम कोर्ट के पास पावर होती है to review any judgment which is already pronounced, यानी कि एक जो आदेश वो दे चुके हैं उसको रिव्यू करने की। लेकिन इस तरह के पिटिशन को विद इन 30 डेज फाइल किया जाना चाहिए। प्रोसीजर क्या होता है, क्यूरेटिव पिटिशन को फाइल किया जाता है after a review plea against the final conviction is dismissed, यानी कि कन्विक्शन हुआ, फिर रिव्यू प्ली भी हो गया, उसके बाद आप क्यूरेटिव पिटिशन फाइल कर सकते हो। लेकिन आपको ये भी मेंशन करना पड़ेगा कि नेचुरल जस्टिस का प्रिंसिपल का वायोलेशन हुआ है और कोर्ट ने इस चीज़ को पहले ऑब्जर्व नहीं किया था। It must be rare rather than regular. ऐसा नहीं हो सकता कि आप हर केस में क्यूरेटिव पिटिशन फाइल करोगे। तो क्यूरेटिव पिटिशन पहले एक बेंच के पास सर्कुलेट की जाती है जहाँ पर 3 सीनियर मोस्ट जज होते हैं और जजेस उसको पास करते हैं फॉर द कंसर्न जजमेंट अगर उनको लगता है तो। फिर एक मेजॉरिटी ऑफ द जजेस अगर इस बात को कंक्लूड करते हैं कि इस मैटर को लिस्ट किया जाना चाहिए, तभी वो क्यूरेटिव पिटिशन फर्दर प्रोसीड की जाती है। बेंच किसी भी स्टेज पर क्यूरेटिव पिटिशन को वो आ-, अपने बेसिकली काउंसिल से पूछ सकते हैं to assist it amicus curiae as a friend of the court. Curative petition usually decide की जाती है जजेस के द्वारा उनके चैम्बर में, अनटिल और अनलेस कोई स्पेसिफिक रिक्वेस्ट की जाए कि भाई ओपन कोर्ट होना चाहिए। इसको रिजेक्ट भी किया जा सकता है किसी भी स्टेज के ऊपर अगर उसको लगता है कि इसमें कोई मेरिट नहीं है, एंड पेनल्टी भी लगाई जा सकती है जिसने उस क्यूरेटिव पिटिशन को फाइल किया हो उस पर। तो ये था हमारा टॉपिक Bhopal Gas Tragedy वाला। कह सकते हो कि 30 साल बाद इस केस को ओपन किया जा रहा है। अभी डिमांड की जा रही है, एडिशनल फंड्स मांगे जा रहे हैं 7400 करोड़ के पेस्टिसाइड कंपनी से। गवर्नमेंट ने कहा है कि फ्रेश डेटा से पता चलता है कि सफरिंग जो थी ना इंसिडेंट की वो और ज़्यादा हुई है। पहले कुछ बात की गई थी कि, अ, 470 मिलियन डॉलर के आसपास में से कंपनी में से 50 करोड़ के आसपास पे किए गए थे। तो अमाउंट कितना था वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है आपके लिए जानना। You need to understand tragedy क्या थी, प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से कंजेनिटल मैलफॉर्मेशंस क्या होते हैं और मिथाइल आइसोसाइनेट क्या होता है, क्या क्या नुकसान हो सकते हैं। क्यूरेटिव पिटिशन भी आपका प्रीलिम्स और मेंस दोनों पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। बाकी हुआ क्या था, एज अ स्मॉल स्टोरी आप किसी उसमें एग्जाम्पल में इस्तेमाल कर सकते हो, एथिक्स में भी एंड मेंस में कहीं पर यूज़ कर सकते हो इस एग्जाम्पल को, एनवायरनमेंट के एक्ट में यूज़ कर सकते हो, एस्से में यूज़ कर सकते हो, आपके ऑप्शनल जो भी है डिपेंड करता है उसमें भी कहीं इस्तेमाल कर सकते हो। तो ये टॉपिक बहुत ही महत्वपूर्ण है, you can not skip it. Supreme court ने कहा है कि जो जोशीमठ का जो क्राइसिस हुआ था ना, उसकी जो प्लीज़ वगैरह उनको 16 जनवरी को सुना जाएगा। अब ये टॉपिक तो 2-3 दिन पहले मतलब न्यूज़ में था, बट मैं इसको लेट थोड़ा कवर कर रहा हूँ क्योंकि कुछ अपडेट और डेवलपिंग कंटेंट आ चुका होता है। अभी न्यूज़ में क्यों था, क्योंकि लैंड सब्सिडेंस हुआ था जोशीमठ के अंदर, ज़मीन जो थी ना थोड़ी सी धसक गई थी, धसकना ही बोलते हैं उसको भाई। एक की ट्रांजिट पॉइंट था कि टूरिस्ट जो ट्रैवल कर रहे थे बद्रीनाथ को और हेमकुंड साहिब को, वहाँ पर कुछ क्रैक्स आ गए थे, जिसमें लोकल पॉपुलेशन ने काफ़ी प्रोटेस्ट भी किया था क्योंकि उनमें बहुत सारा पैनिक आ गया था। तो जोशीमठ को डिक्लेयर किया गया as a landslide subsidence zone and 60 families के आसपास जो उस अनइनहेबिटेड हाउसेज में रह रही थी उनको, उसको हम सिंकिंग टाउन भी बोल रहे हैं, उनको टेम्प्रेरी रिलीफ सेंटर्स में इवैक्यूएट किया गया है। अब पहले तो यही देख लेते हैं कि थोड़ा सा आप मैप का आइडिया लगा लीजिए। दिस इज़ लाइक जोशीमठ, अभी मैप इतना क्लियर नहीं है, but like Kedarnath, Badrinath, Dehradun, Haridwar, this is Almora. तो जब हम लोग यहाँ से जाते हैं बद्रीनाथ की तरफ जाते हैं तो जोशीमठ यहाँ रास्ते में पड़ता है। मैं गया हूँ उसे जोशीमठ के अंदर, it's a very beautiful place actually. Joshimath है कहाँ पर? एक हिली टाउन है जो ऋषिकेश से बद्र-, बद्रीनाथ जाने वाला जो नेशनल हाईवे एन एच सेवन है ना, और वो चमोली डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। तो सिटी एक टूरिस्ट टाउन की तरह है क्योंकि यहाँ पर लोग ओवरनाइट रेस्ट करते हैं, जो लोग बद्रीनाथ जाते हैं, हमने भी एग्जैक्टली यही किया था। या फिर कोई औली जा रहा होता है, वैली ऑफ फ्लावर्स जाता है, हेमकुंड साहिब भी जाते हैं, या फिर किसी और इंपॉर्टेंट रिलीजियस या फिर टूरिस्ट लोकेशन पे जाते हैं। तो, तो जोशीमठ एक स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस की जगह है। यहाँ पर indian आर्म फोर्सेस भी हैं और वो army का मोस्ट इंपॉर्टेंट कैंटोनमेंट भी है यहाँ। अब ये जो टाउन है ना, ये हाई रिस्क सिस्मिक जोन 5 में पड़ता है। एंड बेसिकली हम लोग जब बात करते हैं तो जो कॉन्फ्लुएंस होता है ना धौली गंगा का और अलकनंदा रिवर्स का, विष्णु प्रयाग का, ये उस रीजन में पड़ता है। यहाँ पर 4 कार्डिनल मैथ्स या फिर मोनेस्ट्रीज भी हैं आदि शंकराचार्य जी की, जो कि जिसमें से कर्नाटका में है एक श्रृंगेरी में, एक द्वारका में गुजरात में, पुरी में उड़ीसा में। तो जोशीमठ जो है बद्रीनाथ के पास ही बिल्कुल। जोशीमठ सिंक क्यों कर रहा है? अच्छा, ये टॉपिक कहाँ पर आ सकता है? See, this topic can be asked in G S one also and G S three also. G S three में तो प्रॉपर डिजास्टर मैनेजमेंट में आएगा, लैंडस्लाइड में। जी एस वन में भी आ सकता है लैंडस्लाइड में, कंसिडरिंग कि अगर, अ, ज्योग्राफी से कनेक्ट किया जाता है तो, और टाउन प्लानिंग में भी कंसिडर कर सकते हैं। तो it's a very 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 important topic, you should not skip this thing. अभी जोशीमठ सिंक क्यों कर रहा है? क्रैक्स देखे थे रिसेंटली दीवारों पर, बिल्डिंग्स पर, तो पहली बार ही तो ये ना 2021 में रिपोर्ट कर दी गई थी चमोली डिस्ट्रिक्ट के अंदर ही कि, अ, वहाँ पर फ्रीक्वेंटली लैंडस्लाइड्स होती रहती हैं, फ्लडिंग होती है। चमोली का लैंड वो फ्लडिंग तो लास्ट ईयर भी आप लोगों ने देखा होगा। कुछ रिपोर्ट्स आ रही थी उत्तराखंड गवर्नमेंट की एक्सपर्ट पैनल की 2022 में, उन्होंने कहा था कि कुछ पॉकेट्स हैं जोशीमठ के जो सिंक कर रहे हैं, कारण उसमें मैनमेड और नेचुरल फैक्टर्स बताए गए थे। तो ऐसा पता चला था कि ग्रेजुअली सेटलिंग या फिर सडन सिंकिंग हो रही है, ज़मीन जो है ना थोड़ी सी वो बैठती जा रही है नीचे की तरफ में, अर्थ के सरफेस में, क्योंकि वहाँ से सब सरफेस मटेरियल को रिमूव किया जा रहा है, जिसके कारण स्ट्रक्चर के अंदर डिफेक्ट्स आ रहे हैं और ऑलमोस्ट जितने भी वार्ड्स है सिटी के अंदर सब में डैमेज हो रहा है। रीज़न क्या बताए गए थे, ये जो साइट है ना ये एक एंशिएंट लैंडस्लाइड की साइट है। तो 1976 की एक मिश्रा कमेटी की रिपोर्ट थी, उन्होंने कहा था कि जोशीमठ जो है ना ये deposit of sand and stone के डिपॉजिट के ऊपर है, पत्थर और मिट्टी का डिपॉजिशन हुआ था उसके ऊपर बना था। तो it is not the main rock कि एक प-, एक कोई बड़ा पत्थर नहीं है, कोई बड़ा पहाड़ नहीं है, बल्कि एक एंशिएंट लैंडस्लाइड हुई थी, वहीं पर ये टाउन सेटल किया गया था। तो रिपोर्ट ने भी बताया गया था कि under cutting by the liver, by the river currents of Alaknanda and Dhauli Ganga. अब वहाँ से आसपास जब नदी बहती है तो पता चला पत्थर होता तो नदी को काटने में समय लगता है, मिट्टी और पत्थर होते तो मिट्टी बहुत जल्दी बह जाती है पानी के साथ में। कमेटी ने रिकमेंड भी किए थे कुछ रेस्ट्रिक्शंस लगाने के, कोई हैवी कंस्ट्रक्शन वर्क ना किया जाए, ब्लास्टिंग या फिर बोल्डर्स वगैरह को रिमूव ना किया जाए। ज्योग्राफी की बात करते हैं तो बहुत ही स्कैटर्ड है, जो पत्थर वगैरह बहुत बिखरे हुए हैं दूर दूर तक, एंड बहुत सारा जो लैंडस्लाइड का डेब्री होता है वो भी कलेक्ट किया जाता है। ये जो, अ, नेस रॉक होते हैं ना, ये बहुत हाईली वेदर्ड होते हैं। वेदर्ड का मतलब हो गया कि मौसम के बदलाव के साथ इनमें बहुत सारा कटाव और टू-, टूटना हो जाता है। तो हाई पोर प्रेशर के कारण जब भी वाटर सेचुरेशन होता है तो मानसून के टाइम पर इनकी वैल्यू और डिग्रेड हो जाती है। कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ की बात करें तो यहाँ पर कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी इंक्रीज़ हो रही है, हाइड्रो इलेक्ट्रिक के पावर प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं और नेशनल हाईवे को थोड़ा वाइड भी किया जा रहा है, जिसके कारण ही बहुत अनस्टेबल रीजन रहा है for the last twenty years, last couple of decades. फिर लैंड इरोजन भी हो रहा होता है, बहुत सारे रनिंग स्ट्रीम्स है विष्णु प्रयाग के भी, उनके कारण भी जब आसपास नदियाँ वगैरह बह रही होती है तो बहुत सारा मटेरियल जो होता है उसके साथ बह के जा रहा होता है, तो वो भी एक रीज़न बन जाता है। अभी जो इम्पैक्ट हुआ है उसके कारण क्या हुआ कि कुछ फाइव सिक्सटी वन हाउसेस के अंदर कुछ क्रैक्स वगैरह रिपोर्ट किए गए थे, सिक्सटी सिक्स फैमिलीज है वहाँ पर। तो गवर्नमेंट के ऑफिशियल ने ये भी कहा था कि तीन हज़ार लोग हैं जिनका अभी तक जो कि अफेक्ट हुए हैं इस चीज़ से राइट नाउ। तो what can be done to save Joshimath and not just Joshimath, इसके अलावा और भी क्या कुछ हो सकता है। एक्सपर्ट्स कमेटी ने कहा था कि कंप्लीट शटडाउन कर दो किसी भी तरह के डेवलपमेंट का या फिर हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट्स का, बट अर्जेंट नीड है कि वहाँ के जो लोग हैं रेजिडेंट्स उनको रीलोकेट किया जाए, टाउन प्लानिंग को दोबारा से रीइमेजिन किया जाए, ड्रेनेज प्लानिंग की जाए जो कि बहुत बड़ा फैक्टर है, इसको स्टडी करो, इसको रीडेवलप करो। एंड एक्सपर्ट ने ये भी कहा था कि जो रीजन में रीप्लांटेशन की जाए, खास करके जो वल्नरेबल साइट्स हैं, एंड जो भी हमारी गवर्नमेंट है, सिविल बॉडीज़ हैं, उन सबको बी आर ओ जैसी ऑर्गेनाइजेशन के साथ मिलकर के जोशीमठ को बचाना चाहिए। वाइल जो स्टेट है वहाँ पर वेदर फोरकास्टिंग टेक्नोलॉजी से पता चला था, लोगों को वार्न कर दिया गया था कि और लेकिन इस वार्निंग को और फर्दर इंप्रूव करने की ज़रूरत है। तो वेदर फोरकास्टिंग जो होती है ना उत्तराखंड के अंदर, वो सैटेलाइट्स के द्वारा और जो डॉपलर वेदर रडार होता है उनके द्वारा की जाती है। तो जो डॉपलर वेदर होता है ना, इसके अंदर हम लोग इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी का इस्तेमाल करते हैं पता लगाने के लिए कि बारिश वगैरह कैसे होगी।
स्टेट गवर्नमेंट को बाकी साइंटिफिक स्टडीज़ करने की ज़रूरत है एंड क्लियरली क्या रीजंस होने चाहिए, रीजंस होंगे करंट क्राइसिस के, उनको बहुत डिटेल में और फर्दर जाने की ज़रूरत है। लैंड सब्सिडेंस क्या होता है? ग्रेजुअली जो ज़मीन होती है वो एक तरीके से नीचे की तरफ जाने लग जाती है, सिंक करने लग जाती है। सब्सिडेंस मतलब सिंकिंग ऑफ द ग्राउंड, क्योंकि अंडरग्राउंड का जो मटेरियल होता है उसकी मूवमेंट होती है एंड मोस्टली इसलिए होता है क्योंकि उसका रिमू-, वो जो मटेरियल होता है ना वो पानी के द्वारा, ऑयल या नेचुरल गैस को निकालने के कारण या फिर जब मिनरल रिसोर्सेज निकाल लेते हैं तो नीचे स्पेस क्रिएट हो जाता है ना। अब ये सोच के देखो, आप जिस जगह पर आप बैठे हो, आप जिस कमरे में बैठे हो, जिस बिल्डिंग में बैठे हो, उस बिल्डिंग के नीचे अगर 100 मीटर नीचे से कोई पता चले कि कोई माइन, माइन है, उसमें से खुदाई की गई थी, वहाँ से ऑयल निकाला गया, वहाँ से नेचुरल गैस निकाली गई, वहाँ से कोल निकाला गया, तो नीचे वो ज़मीन खाली हो गई ना। अब उस खाली ज़मीन के अंदर ऊपर से इतना सारा प्रेशर आ रहा है तो कभी भी वो बैठ सकती है ना, उसी को बोलते हैं लैंड सब्सिडेंस। फिर इसके कारण और भी हो सकते हैं, अर्थक्वेक के कारण सॉइल कॉम्पैक्ट हो जाती है, ग्लेशियल आइसोस्टेटिक एडजस्टमेंट, इरोजन होना, सिंक होल बन जाता है और बहुत सारे कारण हो सकते हैं। लैंड स्लाइड क्या होता है? लैंड स्लाइड का मतलब होता है कि पत्थर का, डेब्री का, अर्थ का एक पर्टिकुलर जो पहाड़ वगैरह होता था, जब यहाँ से ये मूवमेंट स्टार्ट हो जाती है ना, इसको बोलते हैं लैंड स्लाइड। और लैंड सब्सिडेंस मतलब ये ज़मीन वगैरह थी, इसके नीचे थोड़ा खोखला स्पेस था, तो अब ये जो ज़मीन हो गई ना नीचे ऐसे बैठ जाती है थोड़ी सी। अब इतनी सी हल्की सी भी बैठ जाने से बिल्डिंग्स वगैरह को तो बहुत नुकसान हो ही जाता है ना। तो ये हुआ था पूरा जोशीमठ का क्राइसिस एंड गवर्नमेंट ने कहा था कि सिर्फ जोशीमठ ही नहीं, आसपास के एरियाज़ में काफ़ी नुकसान हो सकता है, तो government is taking steps on this. Supreme court भी इसको जो प्लीज़ वगैरह होंगे उनको सुनेंगे रिसेंटली 16 जनवरी को। फिर देखते हैं सुप्रीम कोर्ट क्या कहते हैं इसके ऊपर। Now we have this amazing topic, study sheds light on how the blackbuck survive challenges. Blackbuck क्या होता है? ये काला हिरन होता है। ये ब्लैक बक इंडिया में काफ़ी न्यूज़ में आया था बिकॉज ऑफ सलमान खान, क्योंकि उनके ऊपर कुछ एलिगेशन लगे हुए हैं, उनका वो केस चल रहा है ना ब्लैक बक का, कि उन्होंने ब्लैक बक की हंटिंग की थी राजस्थान के अंदर जब वो एक मूवी की शूटिंग कर रहे थे हम साथ साथ हैं वाली। तो ये जानवर जनरली लोग उस टाइम से इनको जानते हैं। अभी रिसेंटली हमारा जो indian इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस है ना, उन्होंने कुछ स्टडी की थी, वहाँ पर एक पीएचडी के स्टूडेंट और वहाँ के प्रोफेसर ने किया था। तो उन्होंने क्या किया था कि अब इंडिया में जो ब्लैक बक होता है ना, ये नॉर्थ में, साउथ में और ईस्ट में, इन तीन लोकेशन पे पाया जाता है। ऑलराइट, अब उन्होंने जो स्टडी की थी उसमें ये भी मालूम चला था कि ये सिर्फ indian सब कॉन्टिनेंट में ही पाया जाता है। तो व्हाट दे डिड ना, उन्होंने 12 डिफरेंट लोकेशन से ना इनके कुछ फीकल सैम्पल्स ले लिए थे और फीकल सैम्पल्स में फिर उन्होंने इसकी डीएनए स्टडी की थी। अब डीएनए स्टडी करके इनको ये पता चला था कि मेजरली जो नॉर्थ में और साउथ के अंदर जो है ना, यहाँ पर जो मेल ब्लैक बक होता है ना, काला हिरण होता है ना, उसकी मूवमेंट ज़्यादा होती है। फीमेल जो ब्लैक, ब्लैक बक होती है ना, वो अपने ग्रुप में ज़्यादा रहती है। और जो साउथ वाले थे ना, साउथ वाले की मूवमेंट जो है ना इस साइड को ज़्यादा होती है। तो जो ट्रेंड ये देखने को मिला था कि साउथ वाले जो पॉपुलेशन थे ना उनका और जो ईस्ट वालों का जीन्स थे वो काफ़ी मैच करते हुए पाए गए थे। एंड जो इनका, अ, फर्दर, अ, बेसिकली जो क्लस्टर होता है ना पूरा का पूरा, उसमें यही पाया गया था कि इनके सर्वाइवल चांसेस बहुत इंक्रीज हो जाते हैं बिकॉज ऑफ देयर मूवमेंट, जो मेल ब्लैक बक के मूवमेंट के कारण। ब्लैक बक क्या होता है? indian एंटीलोप भी बोलते हैं इसको, और इंडिया में नेपाल में पाया जाता है। वैसे indian सब कॉन्टिनेंट में ही आता है नेपाल, राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, उड़ीसा और बाकी भी पेनिनसुलर पार्ट्स में। तो ग्रासलैंड का एपिटोम भी बोलते हैं, फास्टेस्ट एनिमल माना जाता है ये, नेक्स्ट टू चीता। डाईअर्नल एंटीलोप है, यानी कि ये मेनली रहता है during active during the day. And, uh, state animal है पंजाब का, हरियाणा का, आंध्र प्रदेश का। कल्चरल इंपॉर्टेंस की बात करते हैं तो it is a symbol of purity for Hinduism and, uh, for its skin and the horns, काफ़ी सेक्रेड माना जाता है इसको। बुद्धिज्म के लिए भी एक गुड लक का साइन होता है। प्रोटेक्शन स्टेटस की बात करते हैं तो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में इसको शेड्यूल 1 में रखा गया था। आई यू सी एन में ये लीस्ट कंसर्न है। अच्छा, ये इंपॉर्टेंट है ध्यान रखना, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट की जो पहले 6 शेड्यूल थे ना, उनको रिसेंटली अपडेट करके 4 किया गया था, तो वो विजन मैगजीन में आया हुआ है, इसका भूल मत जाना, ये 2023 के प्रीलिम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। थ्रेट क्या है, इनके हैबिटेट्स का फ्रेगमेंटेशन हो रहा है, डिफॉरेस्टेशन हो रहा है, नेचुरल कैलेमिटीज़ हैं, इलीगल तरीके से हंटिंग की जाती हैं। इनके कुछ रिलेटिव प्रोटेक्टेड एरियाज भी हैं, वेलवदार ब्लैक बक सेंचुरी भी है, पॉइंट कैलिमेर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी तमिलनाडु में है। 2017 में उत्तर प्रदेश ने एक प्लान बनाया था ब्लैक बक कंजर्वेशन रिजर्व का, और ब्लैक बक को ओडिशा के अंदर, अ, कृष्ण सारा मुर्ग बोलते हैं। और उसके अलावा भी बारहसिंगा भी मिलता है इंडिया में, चीतल होता है, सांबर डियर है, सांगई है, हिमालयन सिरो है, नीलगिरी तार के बारे में हम लोगों ने तो कुछ दिन पहले कवर भी किया था। एक प्रोजेक्ट नीलगिरी तार को, अ, ऊपर काम कर रहा था तमिलनाडु, ये टॉपिक हम लोगों ने कवर भी किया था। चिंकारा भी होता है, बहुत सारे होते हैं। तो बस ये छोटा सा टॉपिक था, और ये इंपॉर्टेंट है कि इन, ये लोग, अ, जो भी चैलेंजेस आ रहे हैं ना मैन मेड के द्वारा, उनको सर्वाइव कर रहे हैं, उनकी पॉपुलेशन थोड़ी सी इंक्रीज हुई है। तभी आप लोग देखोगे कि आई यू सी एन में ये लोग लीस्ट कंसर्न के स्टेटस पर हैं कि कोई चिंता ही नहीं है, आराम से रहो। टॉपिक है हमारे पास, kin carry the pregnant women across river, NHRC intervenes. तो रिसेंटली इशू हुआ था, पता चला था कि कुछ रिश्तेदार वगैरह थे, उन्होंने अपने फैमिली में जो प्रेग्नेंट वुमेन थी उनको कैरी करने के लिए उनको एम्बुलेंस वगैरह नहीं मिल पाई थी, तो NHRC ने उसमें इंटरवीन करने की कोशिश की थी। हमें यहाँ पर NHRC के बारे में पता करना होगा, National Human Rights Commission के बारे में। क्या ये ह्यूमन राइट्स को लेकर के इट्स अ वॉच डॉग, निगरानी रखता है, related to life, liberty, equality, dignity को लेकर के किसी भी indian सिटीजन को जो अपने फंडामेंटल राइट्स दिए जाते हैं, right to equality, right to freedom and everything, अगर उनको एक्सरसाइज नहीं किया जा रहा होता है तो उसके ऊपर नज़र रखना काम होता है National Human Rights Commission का। एंड उसके कुछ इंटरनेशनल कन्वेंशंस भी हैं। तो 12 अक्टूबर 1993 को NHRC बनाया गया था। इसका जो एक्ट है वो है protection of human rights act 1993 का। एंड 2006 में अमेंड भी किया गया था इसको, फर्दर, फर्दर 2019 में भी अमेंड किया गया था।
हमारे कुछ पेरिस के प्रिंसिपल्स हैं जहाँ पर ह्यूमन राइट्स को प्रोटेक्ट करने की बात की गई थी 1991 के अंदर। एंड जो ये एक आया था बेसिकली जो यूएन की जो जनरल असेंबली होती है ना, उन्होंने इनकी बात की थी कि कुछ पेरिस प्रिंसिपल्स बनाते हैं। पेरिस प्रिंसिपल्स के बाद इंडिया के अंदर ये एक्ट बनता है, फिर एक्ट के बाद हमारा NHRC बनता है। कंपोजिशन की बात करते हैं अगर, तो ये मल्टी मेंबर बॉडी है। अच्छा, आपसे मैं एक सवाल पूछूं, अगर किसी का है इतने पॉलिटी अच्छे से पढ़ा हो तो, हम लोग मोस्टली बात करते हैं सारी जो बॉडीज़ होती हैं मल्टी मेंबर बॉडीज़ होती हैं। इंडिया में ऐसी कौन सी बॉडी है जो सिंगल मेंबर बॉडी है, उसके बारे में बताइएगा। तो इसमें चेयरमैन होते हैं प्लस चार मेंबर्स होते हैं, यानी कि सी प्लस फोर। एक पर्सन जो कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया रह चुके हैं या फिर सुप्रीम कोर्ट के जज रहते हैं, वो इसके चेयरमैन बनते हैं। अपॉइंटमेंट प्रेसिडेंट के द्वारा किया जाता है और उनकी रिकमेंडेशन एक छः मेंबर की कमेटी से आती है। कमेटी में प्राइम मिनिस्टर भी होते हैं, लोकसभा के स्पीकर होते हैं, राज्यसभा के डिप्टी चेयरमैन होते हैं, ऑपोजिशन के लीडर्स होते हैं दोनों हाउसेस के, और हमारे होम मिनिस्टर होते हैं। टर्म की बात करते हैं तो ये थ्री इयर्स का टर्म होता है या फिर जब सेवेंटी ईयर्स की एज तक प्रेसिडेंट चेयरमैन को रिमूव कर सकते हैं under some circumstances. Role and function की बात करें तो सिविल कोर्ट की पावर होती है इनके पास और जुडिशियल कैरेक्टर में सारी प्रोसीडिंग्स की जाती हैं एंड इन्वेस्टिगेशन वगैरह किया जाता है सेंट्रल गवर्नमेंट का, उनकी एजेंसीज की हेल्प ली जाती है। फिर कोई भी ऐसा मैटर होता है ना तो उस मैटर के होने के विद इन वन ईयर इनको इन्वेस्टिगेट करने की पावर होती है। और the commission is not empowered to inquire into any matter after the expiry of one year. And बस ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। तो जो फंक्शंस होते हैं वो मेनली रिकमेंडेटरी होते हैं, बाइंडिंग नहीं होते हैं। किसी भी वॉलेटर को पनिश नहीं कर सकते एंड ना ही किसी को रिलीफ वगैरह प्रोवाइड करा सकते हैं। तो उनका रो-, रोल काफ़ी लिमिटेड है with respect to violation of human rights. Specially जो आर्म फोर्सेज वगैरह होते हैं ना, जो एफ्सपा, जो आफ्सपा लगता है ना हमारा, उसको लेकर भी ह्यूमन राइट्स कमीशन काफ़ी कंसर्न रहता है, लेकिन इनका रोल बहुत लिमिटेड है। Then it is not empowered to act when the human right violations are through private parties take place. ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो कुछ लिमिटेशंस है, पता है इन्हीं पर क्वेश्चन बन जाएगा, रिकमेंडेटरी है या नहीं है, और एफ्सपा को लेकर के प्राइवेट पार्टीज़ के काम में भी इंटरवीन करता है नहीं करता है। सो, बस छोटा सा ही था हमारा NHRC का topic. We have this editorial, the union government sends out a message of unity and confluence. ये जो टर्म सेंटर है ना, ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में आपको कहीं नहीं मिलेगा, क्योंकि जो हमारी कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली थी ना, वो किसी भी तरह की पावर को सेंट्रलाइज नहीं करना चाहती थी। एम्फेसिस था कंसोलिडेशन किया जाए बहुत सारे प्रोविंसेस का, टेरिटरीज का, ताकि एक स्ट्रॉन्ग और यूनाइटेड टेरिटरी कंट्री बनाया जाए। अब ये जो एडिटोरियल है ये लिखा गया है मुकुंद पी उन्नी जी के द्वारा। ये एक एडवोकेट हैं सुप्रीम कोर्ट के अंदर, ये इज़ ए प्रैक्टिसिंग एडवोकेट। हुआ क्या था कि रिसेंटली तमिलनाडु के जो गवर्नर थे ना, उनके कुछ रिमार्क्स आए थे, उन्होंने क्वेश्चन किया था using the word union to refer to the government of India. ये आर्टिकल जो है ना, ये जून 2021 का आर्टिकल है। तो मुकुंद पी उन्नी जी ने एलेबरेट किया था कि किस तरीके से टर्म जो है ना, ये रिफ्लेक्ट करता है कि क्या ओरिजिनल इंटेंट था हमारे फाउंडिंग फादर्स का for the constitution. It's very very important, यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है।
तमिलनाडु के अंदर जो गवर्नमेंट है उनका एक डिसीजन था कि they want to shun the usage of the term central government in its official communications और उसको रिप्लेस करेंगे वो यूनियन गवर्नमेंट के द्वारा, और ये काफ़ी मेजर स्टेप्स है to regain the consciousness of our constitution. तो 1951 के बाद ऑलमोस्ट सेवेंटी सेवेंटी वन ईयर्स हो चुके हैं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को अडॉप्ट किए हुए। इट इज़ टाइम कि हम लोग जो हमारे ओरिजिनल फादर्स जो थे, हमारे कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली के जो फाउंडिंग फादर्स थे, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के फाउंडिंग फादर्स थे, उनकी क्या इंटेंशन थी, क्या वो इंडिया को सेंट्रलाइज करना चाहते थे या फिर वो सब बस एक यूनियन चाहते थे, उन्हीं चीज़ों को हम लोग रिवाइव करते हैं। आर्टिकल 1 आपको पता होना चाहिए। आर्टिकल 1 में लिखा गया India that is Bharat shall be a union of states. अब मैंने आप लोगों को ये भी बात बताई थी कि हम लोग आर्टिकल्स का भी एक स्टडीज़ पर स्टार्ट करेंगे। Give me 2-3 more days, I need to figure out how to do it. और हम ऐसा करेंगे डेली 10 से 15 आर्टिकल्स को पढ़ते चलेंगे और ये रिपीटेशन पर रोज़ चलता रहेगा, एवरी डे नॉन स्टॉप। एक बार खत्म हो जाएगा फिर दोबारा स्टार्ट कर देंगे। ऐसे आपके बहुत सारे आर्टिकल्स हैं याद हो जाएंगे जो मेजर मेजर होते हैं। हमारा जो पहला आर्टिकल है कॉन्स्टिट्यूशन का, उसमें बात यही की गई कि इंडिया एक यूनियन है स्टेट्स का, वहाँ कहीं कहीं पर भी वर्ड सेंटर का इस्तेमाल नहीं किया गया है। तो कोई भी अगर indian पॉलिटी का कोई स्टूडेंट है, वो इसके ओरिजिन को अगर ट्रेस करने की कोशिश करेगा कि जो वर्ड सेंट्रल गवर्नमेंट है कहाँ से निकल के आता है, तो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर उनको कुछ भी मिलने वाला नहीं है। हमारी जो कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली थी ना, उन्होंने टर्म सेंटर का इस्तेमाल किया ही नहीं था। हमारे जितने भी 395 आर्टिकल्स बनाए गए थे जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बना था उस टाइम पर, हमारे पास उस टाइम पर 22 पार्ट्स बनाए गए थे, 8 शेड्यूल बनाए गए थे, कहीं पर भी वर्ड सेंटर का इस्तेमाल नहीं किया गया था। हमारे पास जो, जो वर्ड का इस्तेमाल किया गया था ना, वो था यूनियन और वो था स्टेट्स। एंड जो एग्जीक्यूटिव पावर थी यूनियन की, वो दी गई थी हमारे प्रेसिडेंट को, और प्रेसिडेंट किसके ऊपर काम करेंगे, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के एडवाइस पर। और प्रेसिडेंट को एडवाइस एक्चुअल में कौन करेगा, वो प्राइम मिनिस्टर करते हैं। तो prime minister is the head of council of ministers. तो ऐसा क्यों होता है कि हमारे कोर्ट, हमारी मीडिया और बाकी जो स्टेट्स वगैरह होते हैं वो यूनियन गवर्नमेंट को एज अ सेंट्रल गवर्नमेंट बोलते हैं, इवन दो इसका कोई रेफरेंस नहीं है सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ इन द कॉन्स्टिट्यूशन। जो हमारा जनरल क्लॉजेस एक्ट है ना 1987 का, उसमें एक डेफिनेशन दी गई है कि सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर central government for all the practical purposes is the president after the commencement of the constitution. Therefore जो रियल क्वेश्चन है कि whether such a definition for central government is constitutional as the constitution itself does not approve of any centralising power. तो कहाँ पर मेंशन किया गया है, जनरल क्लॉजेस एक्ट के अंदर है, 1897 का, बहुत पुराना है, प्रेसिडेंट की बात की जा रही है। अब जरा ये देख लेते हैं हमारी जो कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली थी उसकी क्या इंटेंशन थी। तो दिसंबर 13 1946 में जवाहरलाल नेहरू जी ने एक टर्म इंट्रोड्यूस किया था, कुछ एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स क्या होंगे हमारी असेंबली के। उन्होंने ये भी बताया था कि India shall be union of territories जो विलिंग है to join the independent sovereign republic. तो ये नेहरू जी ने सब बता दिया था, इस तरीके से हम लोग इंटेंशन रहने वाली है। कहीं पर भी कोई वर्ड सेंटर यूज़ नहीं किया गया था। फिर बहुत सारे जो मेंबर्स थे ना हमारी कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली के, उनका ओपिनियन ये भी था कि जो प्रिंसिपल्स थे हमारे ब्रिटिश के कैबिनेट मिशन के, उनको अडॉप्ट कर लिया जाए, तो उनसे जो सेंट्रल गवर्नमेंट बनेगी ना उसके बहुत लिमिटेड पावर्स होंगी एंड उसके कारण सब्सटेंशियल ऑटोनॉमी मिल जाएगी हमारे प्रोविंसेस को। फिर जो पार्टीशन वगैरह होता है उसके बाद कुछ वायलेंस हुई थी 1947 के अंदर कश्मीर के द्वारा। फिर कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली को क्या करना पड़ा, अपनी अप्रोच को फर्दर उनको को रिवाइज करना पड़ा था। तब उन्होंने एक बात की थी कि यार अब तो स्ट्रॉन्ग सेंटर बनाना पड़ेगा हमको। अब देखो ये हो गया है तो उस समय ये किस्सा 1947 के अंदर, अदरवाइज़ वो किस्सा ना होता तो शायद हम लोग ब्रिटिश का जो, जो कैबिनेट प्लान था उसमें बात की जा रही थी कि सेंटर को थोड़ा सा नॉर्मल वर्किंग रखा जाएगा, स्ट्रॉन्ग नहीं बनाया जाएगा, शायद वही होता। तो जो पॉसिबिलिटी थी कि सेसेशन ऑफ स्टेट्स की फ्रॉम द यूनियन वो थी, जो ड्राफ्टर थे उस बात को सोच के चल रहे थे, अगर हम लोगों ने सेंटर को स्ट्रॉन्ग नहीं बनाया तो जो स्टेट्स होंगे ना वो अलग हो सकते हैं फ्यूचर में। तो इंडिया का जो यूनियन है ना वो इंडिस्ट्रक्टिबल है। हमारी जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थी ना उसमें बी आर अंबेडकर जो हमारे चेयरमैन थे ड्राफ्टिंग कमेटी के, उन्होंने कहा था कि जो वर्ड यूनियन है ना, इन्होंने एडवाइस किया था कि इसको नेगेटिव तरीके से ना यूज़ किया जाए। हाँ, ऑल राइट। उन्होंने कहा था India is a union of states, और अंबेडकर जी ने जस्टिफाई भी किया था कि यूनियन ऑफ स्टेट्स का मतलब जो ड्राफ्टिंग कमेटी इस्तेमाल कर रही है वो क्लियर करना चाहते हैं कि ये it was India was to be federation and it was not result of an agreement, hence therefore no state has a right to secede from it. It's very very important to understand. जो यूजेज होता है ना यूनियन ऑफ स्टेट्स का अंबेडकर जी के द्वारा, it was not approved by all. उसमें कुछ क्रिटिसिज्म भी दिया गया था, जैसे मौलाना हसरत मोहानी जी थे, उन्होंने आर्ग्यू किया था अंबेडकर जी के साथ कि कैसे आप जो इस वर्ड का इस्तेमाल कर रहे हो उसका क्या रिपरकशंस हो सकते हैं। तो 1949 में उनकी स्पीच भी थी जहाँ उन्होंने काफ़ी कंटेंशन भी किया था इस वर्ड का, यूनियन ऑफ स्टेट्स का। उन्होंने कहा था कि ये ऑब्सक्योर कर देता है रिपब्लिक वर्ड को। अब रिपब्लिक का मतलब होता है गणतंत्र, जहाँ पर basically elected head of state होता है हमारा। तो जो मोहानी जी थे उन्होंने इस सेक्शन तक भी कहा था कि अंबेडकर जी को यूनियन चाहिए to be something like the union propose by Prince Bismarck in Germany. अब जो बिस्मार्क थे ना, Bismarck is known for uniting the Germany. तो इंडिया के अंदर जो हमारे पटेल जी थे ना, उनको बिस्मार्क ऑफ इंडिया कहा जाता है, क्योंकि पटेल जी जो थे, सरदार वल्लभ भाई पटेल जी जो हमारे पहले होम मिनिस्टर थे, उन्होंने इंडिया के सारे स्टेट्स का जो प्रोविंसेस थे उस ज़माने में, उन सबका यूनियन पे काम किया था। तो मोहनी जी ने ये भी कहा था कि अंबेडकर जी चाहते हैं सारे के सारे स्टेट जो है एक रूल के अंडर आ जाए, and that is what he call notification of the constitution. अब बात यह कि हालांकि जो अंबेडकर जी उन्होंने क्लैरिफाई किया था कि यूनियन जो है ना वो लीग ऑफ स्टेट्स नहीं है, जो कोई लूज रिलेशनशिप में यूनाइट नहीं हुआ है, ना ही हमारे जो स्टेट्स हैं एजेंसीज है यूनियन की जिनको उससे पावर मिलती है। दो, दोनों ही यूनियन, यूनियन और स्टेट दोनों के दोनों कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा बनाए गए हैं, दोनों की पावर भी और अथॉरिटी भी दोनों कॉन्स्टिट्यूशन से ही आती है। जुडिशरी को डिज़ाइन किया गया था कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा, वो इंश्योर करेगा सुप्रीम कोर्ट जो टॉलेस्ट कोर्ट रहेगा और उसकी सुपरिंटेंडेंस रहेगी over the other high courts. ये चीज़ भी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन की गई थी। तो यहाँ पर भी आप देखोगे यहाँ पर सेंटर कोर्ट नहीं बनाया गया था। इनफैक्ट जो हाई कोर्ट है उनके पास ज़्यादा पावर दी गई with respect to the writs, despite the power of the superintendence over the district and the subordinate courts. अब मैंने कल आप लोगों को बताया था ना सबॉर्डिनेट कोर्ट्स को लेकर के हाई कोर्ट ने Madras high sorry Madhya Pradesh high court ने कुछ बताया था कि वो कैसे इन सबॉर्डिनेट कोर्ट्स को डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स का या ट्रायल कोर्ट्स का स्टेटस देना चाहते हैं।
वर्ड प्ले बड़ा इंपॉर्टेंट है। मेंबर्स ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थे बहुत कॉशियस थे कि जो वर्ड सेंटर या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट को ना इस्तेमाल किया जाए कॉन्स्टिट्यूशन में, ताकि कोई ऐसी टेंडेंसी ना बन जाए पावर को सेंट्रलाइज करने की। तो यूनियन गवर्नमेंट या फिर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने काफ़ी यूनिफाइंग इफेक्ट दिखाया था। Message sought to be given is the government is for all, सरकार सबकी है, किसी एक की नहीं, सेंट्रलाइज नहीं है। आर्टिकल की एंडिंग बड़ी अच्छी सुंदर सी है। As Nani Palkhivala famously said, the only satisfactory and the lasting solution of the vexed problem is to be found not in the statute book but in the conscience of the man in power. Federalism का क्वेश्चन आया आपके पास, इंटर स्टेट रिलेशन का, सेंटर स्टेट रिलेशन का कोई टॉपिक आएगा, use this thing, very very amazing. हर साल फेडरलिज्म पे या फिर सेंटर स्टेट का कोई ना कोई इशू के ऊपर कुछ ना कुछ आता रहता है। इवन नॉट नेसेसरी, कोई भी टॉपिक आएगा ना, यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशन की बात की जा रही हो, जुडिशरी की, use this statement, it's a very wonderful statement. That's it for this article. अभी दो आर्टिकल रह गए हैं, beginning of India's cultural renaissance और आरबीआई का ये जो लॉकर्स वाला था, मैं इनको भी स्किप कर रहा हूँ क्योंकि वीडियो ना एक घंटे से ऊपर चली जाएगी, फिर एथिक्स का भी कवर करना है, तो इनको मैं कवर करूँगा, मैं इनको स्किप नहीं करूँगा, मैंने हाईलाइट कर लिया है, इनको मैं आने वाली वीडियोज़ में कवर करूँगा कल परसों में। बस वीडियो एक घंटे, मैं कोशिश करता हूँ वीडियो एक घंटे तक की रहे, उसके बियॉन्ड ना जाए। तो ये वैसे टॉपिक इतनी इंपॉर्टेंट है भी नहीं, सच बताऊँ तो। काशी संगम की बात की गई, वो भी कवर कर चुके हैं और आपकी विजन की मैगजीन में भी आएगा ये। And this one is I R B I का लॉकर मैनेजमेंट, ये भी हम लोग बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है बट छोटा सा था, कल जान लेंगे इसको हम। एथिक्स का जो हम लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस एनालिसिस कर रहे हैं उसमें 2023 के हम लोगों ने सारे क्वेश्चन सॉल्व कर लिए हैं। आज हम लोग लास्ट दो केस स्टडीज़ सॉल्व करेंगे, फिर हमारा 2013 का पेपर कंप्लीट हो जाएगा। मैंने आप लोगों से पहले भी कहा था कि द मोमेंट आपका कोई एक पेपर कंप्लीट हो जाए, आप लोग उस पूरे पेपर के आंसर जो भी आपने नोट डाउन किए थे, जो भी फॉलो कर रहे हैं साथ में, अब उसको सबको याद करो दो दिन बैठ करके, एंड एक दो दिन बाद उसका एक टाइम सेट करो तीन घंटे का, और तीन घंटे के अंदर पूरे पेपर को लिखने की कोशिश करो, आपको बहुत कुछ याद हो जाएगा। तो आज की हमारी जो थर्टीन क्वेश्चन है और जो हमारी फिफ्थ केस स्टडी है उसको पढ़ लेते हैं एक बार। एक सीनियर ऑफिसर होने के नाते आप फाइनेंस मिनिस्ट्री में एक सीनियर ऑफिसर हो, आपके पास एक्सेस है कुछ कॉन्फिडेंशियल और कुछ क्रूशियल इन्फॉर्मेशन का, जिसमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कुछ अनाउंसमेंट करने वाली है और कुछ पॉलिसी के डिसीजंस हैं उस इन्फॉर्मेशन में। अब इन डिसीजंस का कुछ फार रीचिंग इम्पैक्ट होने वाला है हाउसिंग और कंस्ट्रक्शन की इंडस्ट्री के ऊपर। अगर बिल्डर्स को इस तरह की इन्फॉर्मेशन टाइम से पहले मिल जाती है ना, तो उनको बहुत सारा प्रॉफिट हो सकता है। एक बिल्डर है, उसने बहुत सारा क्वालिटी वर्क किया गवर्नमेंट के लिए, और वो आपके जो इमीडिएट सुपीरियर हैं, आपके सीनियर हैं, उनके काफ़ी नज़दीकी है, क्लोज में है वो। Who ask you to disclose this information to the said builder, यानी कि आपके सुपीरियर ने बोला है कि आपके पास जो कॉन्फिडेंशियल इन्फॉर्मेशन है वो आप इस बिल्डर को बता दो, क्योंकि बिल्डर इसका काफ़ी, मेरा काफ़ी क्लोज है और उसको कुछ बेनिफिट हो जाएगा।
अब क्वेश्चन हमारे पास आता है, what are the options available to you, you are a senior officer in the finance ministry, आपके पास क्या क्या ऑप्शंस है। And then evaluate each of these options and choose the option which you would adopt giving reasons. अगर आप पहली बार ये एथिक्स वाला ये वाला सेशन देख रहे हो, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि पिछले दो सेशन केस स्टडीज़ वाले ज़रूर देखो, उनमें बहुत सारे पॉइंट्स एक्सप्लेन किए थे कि किस तरीके से अप्रोच करना चाहिए। तो आज ये दो हैं, इनको हम लोग डायरेक्टली अप्रोच करना स्टार्ट करते हैं। ये क्वेश्चन आपके सिलेबस में aptitude and foundational values of civil services का जो पॉइंट गिवन है वहाँ से लिया गया है। तो क्वेश्चंस में कौन से कौन से एक्टर्स इन्वॉल्व हैं, me myself who is a senior officer in government of India, the builder who is close to superior, and fourth construction, construction की इंडस्ट्री। डायलेमा क्या क्या है हमारे पास, नेपोटिज्म का डायलेमा है। अब ये सब चीज़ें क्या कुछ लिखना होता है, ये मैंने प्रीवियस दो जो चार केस स्टडी सॉल्व कराई थी उसमें बता दिया था। Then confidentiality versus nepotistic pressure, personal integrity, government's functioning at stake. तो हमारे पास क्या क्या ऑप्शंस अवेलेबल है, याद है ना हम लोगों को पहले जो दो केस स्टडीज़ की थी उसमें तो ऑप्शन दिए थे, बाकी की केस स्टडीज़ में एग्जामिनर ने बोला कि खुद ही ऑप्शन निकालो, आपके पास ऑप्शन क्या क्या अवेलेबल है। तो कौन से कौन से ऑप्शन हमारे पास अवेलेबल है, सुपीरियर की जो इच्छा है उसको मान लिया जाए और इन्फॉर्मेशन बिल्डर को बता दी जाए। दूसरा, सुपीरियर की जो इच्छा है उसको ब्लेटेंटली रिजेक्ट कर दिया जाए। तीसरा, अपने जो इन डिपार्टमेंट में हायर ऊपर के जो लोग हैं उनको बताओ कि आपके सुपीरियर ने कैसे आपसे डिमांड्स बनाई है। तीसरा, अपने सुपीरियर को परसुएड करो, उसको सेंसिटाइज करो कि कैसे कॉन्फिडेंशियलिटी क्या चीज़ होती है, नेपोटिज्म के बारे में बताओ उसको, गवर्नमेंट की इमेज पर सवाल उठाए जा सकते हैं, है ना, and the good work done by builder close to him. मतलब बेसिकली अगर गवर्नमेंट की इमेज एट स्टेक, सब चीज़ें सुपीरियर को बताने वाली हैं। तो चार हमारे पास ऑप्शन हैं, हम इन चारों पे काम कर सकते हैं। अब उन्होंने कहा था, एग्जामिनर ने क्या कहा हमको कि इवेल्युएट करें, और तो एक पार्ट तो हो गया हमारे क्वेश्चन का, हमें ये समझना है क्वेश्चन के कितने पार्ट हैं। पहला पार्ट था ऑप्शंस अवेलेबल, फाइन हो गया। दूसरे में इवेल्युएशन करना है, ठीक है, एंड चूज़ करना है और गिविंग रीजंस। तो this was first part, second part, third part and fourth part. Question को चार पार्ट में सॉल्व करना है। तो एक पार्ट तो हम लोगों ने देख लिया ऑप्शंस वाला। देन एक फ्लो चार्ट है, information leakage negates confidentiality, creates information asymmetry, undue advantage to the builder in case. All the above steps are, uh, compromise on integrity, professional ethics and leads to nepotism. Nepotism क्या होता है? आप जब अपने किसी नज़दीकी जानकार को कोई पर्टिकुलर काम दिलवाना चाहते हो और उस काम दिलवाने के चक्कर में आप किसी पर्सन को जो डिज़र्व करता है उसको लाइन से हटा देते हो। इसके नेपोटिज्म के ना बहुत डिटेल में समझने की ज़रूरत है। एग्जाम्पल देना चाहूँगा छोटा सा यहाँ पर जल्दी क्विकली। अमिताभ बच्चन जैसे है। अब अमिताभ बच्चन का बेटा है अभिषेक बच्चन, ऑलराइट। अमिताभ बच्चन बोलता है कि मैं एक मूवी प्रोड्यूस करना चाहता हूँ, ऑलराइट, और मैं उस मूवी के अंदर अपने बेटे अभिषेक को हीरो बनाना चाहता हूँ। इस बात में नेपोटिज्म नहीं होता है। नेपोटिज्म कब होता है? अमिताभ बच्चन है, वो एक मूवी बनाना चाहते हैं, प्रोड्यूस करना चाहते हैं, उनको, उन्होंने ऑलरेडी किसी हीरो वगैरह को हायर करना था, उन्होंने एक प्रोसीजर निकाला कि हम लोग पहले ऑडिशन करेंगे, ऑडिशन में कोई हायर भी हो गया, ठीक है, बट समहाउ अमिताभ बच्चन बोलते कि नहीं यार उसकी जगह तो मैं अपने बेटे अभिषेक को हीरो बना देता हूँ। ये नेपोटिज्म होता है। देखो बहुत थिन लाइन होती है। एक तो था कि आप पहले ही प्लान करके चल रहे थे, राइट। अब अनिल अंबानी का जो अंबानीज है, मुकेश अंबानी है, वो बोलते कि मैं एक नई इंडस्ट्री खड़ी करना चाहता हूँ, मैं अपने बेटे को उसका मालिक बनाना चाहता हूँ, दैट इज़ टोटली फाइन, कोई दिक्कत नहीं है। दूसरा ये होगा कि मैं एक इंडस्ट्री खड़ी करना चाहता हूँ और हम लोग देखेंगे हमारी टीम के अंदर कौन कौन कैपेबल है, उनके सामने कैपेबल लोगों की लिस्ट बनाई जाती है, बट बीच में समहाउ ही सेज कि यार मेरे को लगता है मुझे अपने बेटे को कर देना चाहिए, इन सबसे बेटर इनको फ़ायदा करूँगा, उससे अच्छा मैं अपने बेटे का फ़ायदा करता हूँ, ठीक है। बहुत थिन लाइन होती है, लोग इस बात को समझ नहीं पाते नेपोटिज्म में, तो आप इसको थोड़ा समझ के फिर आगे प्रोसीड कीजिएगा। देन हम लोगों को इवैल्यूएशन करना था। अगर हम लोग एक्सेप्ट करते हैं सुपीरियर की विश को, accepting superior's wish will only help in side stepping my responsibility to ensure transparent functioning of the department for the cause of relations with superior. मतलब सुपीरियर से बनाने के लिए मैं अपनी जिम्मेदारी को साइड में रख दूंगा बस, और मेरे जो डिपार्टमेंट की फंक्शनिंग होगी वो चलती रहेगी। इसके ड्रॉबैक्स हो सकते हैं, जैसे कि मैं अपनी पर्सनल और अपने मेरे डिपार्टमेंट की इंटीग्रिटी एंड ट्रांसपेरेंसी के ऊपर कॉम्प्रोमाइज़ करूँगा। Thus this option is negated, इसको मैं वो चूज़ नहीं करूँगा। देन अगर मैं ब्लेटेंटली रिजेक्ट करता हूँ सुपीरियर की विश को, इसके मामले में हमारे मतलब ये मेरा होलिस्टिक कॉम्पिटेंस भी नहीं है और मेरी इमोशनल इंटेलिजेंस भी नहीं है यहाँ पर। ही माइट रिटेलिएट और get his way some way और द अदर, मेरे से ना सही वो किसी और के तरीके से मतलब कुछ ना कुछ रास्ता निकाल करके वो ये काम करवा लेगा, तो ये भी मेरे डायलेमा को एड्रेस नहीं करता है। तीसरा, अगर मैं इन्फॉर्म करता हूँ अपने हायर अप्स को, तो ये शायद लास्ट रिजॉर्ट हो सकता है, बट इसमें टेंडेंसी है about being sensationalise the issue as well as spread word about the confidential info. अगर मैं और सीनियर्स को बताऊंगा तो कहीं ना कहीं बात लीक होने के चांसेस बहुत होते हैं। Hence it can serve more harm than good. अब ऐसा नहीं है कि ये नहीं तरीका, कुछ भी नहीं बचेगा तो ये लास्ट रिजॉर्ट भी यही है। फिर अगर मैं सीनियर को ही परसुएड करूँ, है ना, कि किस तरीके से मैं उसी के एटीट्यूड को चेंज करने की कोशिश करूँ एंड इन्फ्लुएंस करूँ, उस पर प्रभाव डालूँ, उसके माइंड को चेंज करने की कोशिश करूँ, ये इंश्योर करेगा मेरी पर्सनल कॉम्पिटेंस, गवर्नमेंट की फंक्शनिंग को भी, ट्रांसपेरेंसी को भी एंड कॉन्फिडेंशियलिटी को भी। If the builder has done good work in past, sensitizing superior regarding same can assure him that he can make use of XYZ government's policy on the basis of merit. ठीक है, तो ये हमारा रीज़न भी हो गया। This does not sensationalize but actually solve the matter. Okay. Above all, this situation helps me to uphold the oath of allegiance to Constitution of India and to serve people without fear and favor. Hence, this solution is holistic one. अब मैंने कल वाले क्वेश्चंस में आप लोगों को एक चीज़ बताई थी ना कि क्वेश्चन में एग्जामिनर ने डिमांड की थी चार चीज़ें, तो क्या हमने चारों चीज़ें एड्रेस कर दी थी क्या? आज भी यहाँ पर ये गड़बड़ हुई क्योंकि ये आंसर्स ना मैंने सब चारों एक साथ लिखे थे, नोट डाउन किए थे, तो मैं आपको मैंने बाद में फिर चेंज किया नहीं। क्वेश्चन की डिमांड क्या हमने सारी एड्रेस कर दी, ऑप्शंस अवेलेबल बता दिए, इवेल्युएट भी कर लिया, चूज़ भी कर लिया, और रीजंस वाले पार्ट को ना एक अलग तरीके से हेडलाइन के अंदर नहीं डाला। मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। ये तो ये स्क्रीन ना ब्लैक हो जाती है, ये चलो, पर ये यहाँ पर सारे ऑप्शंस अवेलेबल थे एंड, uh, ये हम लोगों ने जो फ्लो चार्ट दिखा दिया, फाइन, ये भी ठीक था। यहाँ पर हमने इवैल्यूएशन भी कर दिया। अब ये जो पॉइंट था ना, पॉइंट नंबर 5 और 6, ये एक्चुअली वही रीजंस ही हैं, बट यहाँ पर मिस क्या हो गया ना, यहाँ पर एक हेडलाइन आनी चाहिए थी रीजंस के नाम से, बस ये छोटी सी चीज़ मिस हो गई है। मैंने आपको कल के में ही बताया था और मैंने आपको रिपीट कर रहा हूँ कि ये जब मैंने सारे केस स्टडीज एक साथ ही नोट डाउन किए थे तो मैंने जल्दबाजी में चीज़ें नोट नहीं की, पर आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर आप एक अलग से हेडलाइन डालो, उसमें रीजंस लिखो और फिर ये दो point, point number 1 and point number 2 करो, and then here you conclude this. छोटी छोटी चीज़ें, इन पर गलतियाँ मत करना। Now we have the fourteenth question and the last question of 2023 ethics का पेपर। क्वेश्चन है, you are an executive director of an upcoming infotech company which is making name for itself in the market. Okay fine, executive director. Mister A एक स्टार परफॉर्मर हैं जो कि मार्केटिंग टीम को हेड करते हैं। In a short period of 1 year उन्होंने हेल्प किया था आपकी कंपनी के रिवेन्यूज़ का डबल करने में और आपकी कंपनी के ब्रांड को, ब्रांड इक्विटी को काफ़ी हाई ले जाने में। So much that you are thinking of promoting, आप उसे प्रमोट करना चाह रहे हो। हाउएवर आपको कुछ इन्फॉर्मेशन मिली है बहुत सारे कॉर्नर से कि उनका जो एटीट्यूड है ना toward the female colleagues, particularly वो कुछ लूज कमेंट्स पास करते हैं विमेन की तरफ। इसके अलावा भी वो रेगुलरली कुछ इंडिसेंट एसएमएस भेजते रहते हैं टीम मेंबर्स को, जिसमें फीमेल कलीग्स भी होती हैं। एक दिन लेट इन द इवनिंग, शाम के समय, मिसेज एक्स है ना, जो कि मिस्टर ए की टीम मेंबर हैं, आपके पास आती हैं। शी वॉज विजिबली डिस्टर्ब्ड। वो कंप्लेन करती हैं कि किस तरीके से मिस्टर ए का जो मिसकंडक्ट है उसके कारण एंड ऑल्सो कुछ undesirable advance towards her, and उन्होंने मिसेज एक्स को इनअप्रोप्रिएटली टच करने की कोशिश भी की थी उनके केबिन में। वो अपना रेजिग्नेशन देती है और अपने ऑफिस को चल-, छोड़ के चली जाती हैं। तो सिचुएशन आपको समझ में आ गई। मिस्टर ए हैं जो काम बहुत अच्छा कर रहे हैं, आप उसको, उनको प्रमोट करना चाहते हो, बट मिसेज एक्स हैं, उन्होंने आपके सामने रेजिग्नेशन दे दिया है क्योंकि मिस्टर ए के कुछ अनडिजायरेबल एडवांसेस की वजह से, एंड उन्होंने उनको इनअप्रोप्रिएटली टच करने की कोशिश की थी। और पास में भी देखा था कि वो कुछ लूज कमेंट पास करते थे एंड इसके अलावा भी कुछ इनडिसेंट एसएमएस भी फॉरवर्ड करते थे अपने फीमेल कलीग्स को। अब एग्जामिनर आपसे पूछ रहा है बताओ क्या ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल हैं, आप इनको इवेल्युएट करो, चूज़ करो and give reasons. Fine, let us proceed. कौन कौन एक्टर्स हैं इसके अंदर? Me who is an executive director, company, mister X, अरे ये देखो मैंने गलत लिख दिया ना, और मिसेज एक्स, नहीं ऐसे ही ना, मिस्टर ए है ये, ये मिस्टर ए आएगा। देखो ये गलतियाँ हो जाती हैं छोटी मोटी। अब ऐसे मैं यहाँ पे बस मैं इसको लिखता हूँ, उसके बाद मैं फ़ोटो क्लिक करके पीडीएफ में अपलोड करके मैं आप लोगों के सामने ऐसे प्रेजेंट करता हूँ। I do not, I don't go through that again, but आपको समझ में आएगा ना कि अगर जाना चाहिए कैसी गलतियाँ नुकसान करा सकती हैं। सिलेबस में आपका जो टॉपिक है ना प्रॉबिटी इन गवर्नेंस, वहाँ पर ये टॉपिक आता है।
डायलेमास क्या क्या है हमारे पास? कंप्लेंट्स जेन्युइन है या फिर फेक है, पता करना पड़ेगा ना कि जो भी कंप्लेन की थी, अ, मिस एक्स ने भी और उनसे पहले भी जो कंप्लेंट्स आई थी वो असली थी या नकली थी। ऑर्गेनाइजेशन की ग्रोथ को आपको देखना पड़ेगा, एथिक्स को देखना पड़ेगा, पर्सनल वैल्यूज़ को और पर्सनल ग्रोथ को, दोनों चीज़ों को चेक करना पड़ेगा। तो अब इस केस के अंदर एक क्लासिकल डायलेमा है between the short term gains versus the long term pain and deals with the issue of sexual harassment at work place, sexual harassment at work place and the work culture issues. Okay fine, देखते हैं ऑप्शन क्या क्या अवेलेबल है हमारे पास। पहला तो है कि इग्नोर करो कंप्लेन क्योंकि मिस्टर ए जो है वो प्रोफेशनली कॉम्पिटेंट है। ऐसा एक बार पहले हुआ है, मैं आपको हल्का से याद दिलाता हूँ। कुछ समय पहले, अ, मुझे बहुत डिटेल धुंधली धुंधली याद है, बट आप लोगों को शायद किसी को सुन के याद आ जाए। आईआईटी का कोई एक केस आया था कि वहाँ पर एक लड़का था, उसने अपनी किसी कॉलेज मेट के साथ ही कुछ ऐसे ही कुछ बदसलूकी की थी और उसका केस गया था। कोर्ट ने ये कहते हुए उस लड़के को एक्विट कर दिया था कि ये लड़का जो है ना, अ, इसके he is a potential asset for the nation, कि क्योंकि ये आईआईटी से पढ़ा हुआ है और इस तरह के जब, अ, ब्लेम्स क्लेम्स इसके ऊपर लगेंगे तो उसकी रेपुटेशन को नुकसान हो सकता है और कल को फिर ये इसकी लाइफ डिस्ट्रॉय हो सकती है। तो ऐसा कह करके उस केस को आई थिंक खारिज कर दिया गया था। मुझे कुछ धुंधली धुंधली मेमोरी में याद है क्योंकि वो न्यूज़ में आ रहा था काफ़ी। तो जाहिर सी बात है लड़की वाली साइड में सब डिस्टर्ब ही होंगे कि ये क्या मतलब हुआ कि अगर वो आईआईटी का है तो उसको हक थोड़ी मिल जाएगा कि वो किसी के साथ भी कुछ भी, कुछ भी करता चलेगा। यहाँ पर भी यही एक ऑप्शन है, आप कंप्लेन को इग्नोर कर दो क्योंकि वो पर्सन प्रोफेशनली कॉम्पिटेंट है, वो आपकी कंपनी को बहुत बेनिफिट दे रहा है। दूसरा ये है कि आप मिसेज एक्स का रेजिग्नेशन एक्सेप्ट कर लो। तीसरा ये आप मिस्टर ए को फायर कर दो विद इमीडिएट इफेक्ट, इमीडिएटली उसको फायर कर दो। चौथा आपके पास है आप इंटरनल कंप्लेंट्स की कमेटी जो होती है हमारी आईसीसी बोलते हैं इसको, ये शॉर्टकट याद रखना, एसएचडब्ल्यू और आईसीसी। इंटरनल कंप्लेंट्स कमेटी को किस इंक्वायरी करवाओ, एक्शन लो, जो भी कमेटी सजेस्ट करती है। ठीक है, अब हम अपने सारे ऑप्शंस का इवैल्यूएशन करते हैं। पहले ignoring the complain of Mrs X and other information available would reap only short term gains. अगर कंप्लेन को ही हमने साइड कर दिया तो शॉर्ट टर्म का फ़ायदा हो जाएगा। क्या फ़ायदा होगा कि वो जो पर्सन हमारी कंपनी के अंदर लगाया गया है, है ना, वो प्रोफेशनली कॉम्पिटेंट है तो कंपनी को फ़ायदा देता रहेगा। बट ये इस प्रॉब्लम, इसमें प्रॉब्लम क्या है, अब सुनो, इसको आइडेंटिफाई करो। इस तरह की सिचुएशन आपको शॉर्ट टर्म गेन्स देती है, ये आपको फ्यूचर में केस स्टडीज़ में लिखना है। Alright, if you ignore the complain and you let that person mister A to stay in the company, ये आपको शॉर्ट टर्म गेन ज़रूर देगी। In company's revenue and my career growth being executive director of the company. इसके कुछ डीमेरिट्स हैं, जैसे कि एथिकल फ्रेमवर्क कंपनी का वीक हो जाएगा, कंपनी के मिस्टर ए का जो, अ, एथिकल कॉम्पिटेंस है उसको अकाउंट नहीं किया जाएगा, उसकी कोई जवाबदेही नहीं होगी, एंड एक इनोसेंट एम्प्लॉय का रेजिग्नेशन भी हो जाएगा। तो ये मेरे वैल्यूज़ की, मेरी इंटीग्रिटी और जस्टिस की जो वैल्यूज़ है उनके अगेंस्ट में है। ओके, तो ये ऑप्शन तो हम लोग नहीं चूज़ कर रहे। सेकेंड ऑप्शन हमारे पास है, हम, अ, मिस्टर नहीं मिसेज एक्स का रिजिग्नेशन एक्सेप्ट कर लेते हैं। Just prevent her, uh, sexual harassment but has demerits as harassment of other female employees. यानी कि अगर मैंने मिसेज एक्स को जाने दिया तो ये उनका फर्दर कोई हैरेसमेंट ना हो, इससे तो बच जाएंगी वो, लेकिन अगर उनके जाने के बाद मैंने कोई एक्शन भी नहीं लिया तो और फीमेल एम्प्लॉयज़ होंगी जिनके साथ ऐसा हो सकता है। और मिस्टर ए जो कि कंटिन्यू करेंगे एंड इसके अंदर जो विक्टिम होंगी उनको हम लोग सफ़र भी करने देंगे, हमारी वजह से उनको सफ़र करना पड़ेगा, क्योंकि कुछ सिद्धांत हैं हमारे नेचुरल जस्टिस के और हमारे ये जो sexual harassment at work place का जो एक्ट है उनके अगेंस्ट, तो ये चीज़ हमें नहीं कर सकते। तीसरा ऑप्शन है कि हम मिस्टर ए को डिसमिस कर देंगे क्योंकि उनका कुछ मिसकंडक्ट था एंड जो प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस था उसको भी अपहोल्ड नहीं किया गया था इंक्वायरी के टाइम पर। कुछ reasonable opportunity of being heard and to defend himself shall be provided, कुछ तो मौका दिया जाएगा। एंड ऐसा हो सकता है कि एलिगेशन सही भी हैं और कहीं ना कहीं ऐसा भी हो सकता है कि उनके अगेंस्ट में भी हैं, कुछ लोग उनसे जेलस होंगे उनकी करियर ग्रोथ को लेकर के, तो उनके ऊपर ऐसे एलिगेशन लगाए जा रहे होंगे। Hence the matter shall be inquired pending which Mister A shall be suspended. Okay fine, तीसरा ऑप्शन भी देख लिया हम लोगों ने। फोर्थ ऑप्शन क्या है, I will select this option. जो हमारा sexual harassment at work place का एक्ट है हमारा, उसमें इन्फॉर्मेशन है कि जो हमारी इंटरनल कंप्लेंट्स कमेटी होगी वर्क प्लेस के ऊपर वो इस तरह के केसेस के साथ डील करेगी। ओके, क्योंकि ये जो कमेटीज़ होती हैं इनके पास कुछ मैकेनिज्म्स होते हैं, उनकी कुछ कैपेबिलिटी होती है इस तरह के ग्रेव इश्यूज़ को हैंडल करने की। And it is not only a legal requirement but also in the best interest of Mrs X, Mister A and the other employees. क्यों है सबके बेस्ट में? यहाँ पर मिसेज एक्स सच बोल रही हैं झूठ बोल रही हैं ये भी क्लियर हो जाएगा। अगर मिस्टर एक्स ने सच में कुछ किया होगा तो कंप-, कमेटी जो होगी उनके अगेंस्ट में कुछ एक्शन लेगी, तो कंपनी की रेपुटेशन मेंटेन रहेगी। अगर मिस्टर ए के ऊपर गलत इल्ज़ाम लगाए, उनको फंसाया जा रहा है, तो मिस्टर ए बच भी सकते हैं, बाकी एम्प्लॉयज़ भी सेफ रहेंगे। तो take note of, uh, into mister Mrs X की कंप्लेन का, ए के मैसेजेस का जो गए थे फीमेल एम्प्लॉय, सबको नोट लो, रिपोर्ट करो मैटर आईसीसी को और as per the sexual harassment work place का जो एक्ट है, सस्पेंड करो मिस्टर ए को, है ना, based on the inquiry, and जो डिसीजन होगा that should be taken as per the ICC report. Now being the executive director, I will act as per the committee's findings and report that and dismiss Mr. A if the complaints are found true. Okay, अब रीजंस देखो, ये वाला टॉपिक मैं बस देखो पिछले क्वेश्चन में कम गलती की थी ना, यहाँ पर भी हमारे पास चार ऑप्शन थे। पहला ये बताओ, दूसरा ऑप्शन को इवेल्युएट करो, तीसरा बताओ आप कौन सा चूज़ कर रहे हो, और चौथा आप रीज़न भी दे दो। तो इस बार हमने चारों पार्ट एड्रेस किए हैं। बहुत छोटी सी चीज़ आई लेकिन इससे बहुत फ़र्क बहुत पड़ जाएगा, तीन से चार नंबर का फ़र्क पड़ सकता है इससे। तो रीजंस ये थे क्योंकि मुझे मिसेज एक्स को जस्टिस दिलवाना था एंड अपॉर्चुनिटी देनी थी मिस्टर ए को भी कि अगर आप अपने चार्जेस वगैरह डिनाई कर सकते हो तो। वर्क कल्चर को इम्प्रूव करना था, हमारा एथिकल फ्रेमवर्क कंपनी का उसको और स्ट्रेंथन करना था।
इंश्योर डेटरेंस, डेटरेंस मतलब अब एक ऐसा एग्जाम्पल सेट हो गया ना तो बाकी कोई और ऐसी गलती करने से अपने आप को रोकेगा। देन फिर मेरी होलिस्टिक कॉम्पिटेंस के साथ भी मैच करता है और मेरा एक लॉन्ग टर्म विजन है कंपनी का to maintain a safe environment for the all the employees. और जो हमारा sexual harassment at work place वाला एक्ट है उसको भी लेटर एंड स्पिरिट में इम्प्लीमेंट करना। Further this step addresses all the actors in dilemmas and therefore preferred over the rest. और यहाँ पर हमारे 2013 के सारे एथिक्स के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस खत्म होते हैं। आई हैव नो आइडिया कौन इस वीडियो को यहाँ तक लास्ट तक देख रहा है, क्योंकि व्यूज़ तो चैनल पे बढ़ नहीं रहे ना सब्सक्राइबर्स बढ़ रहे हैं। आई हैव नो आइडिया ये सब क्यों हो रहा है, क्योंकि ऐसा होता नहीं जनरली। बट ठीक है, will wait for some time, these things take time to grow. But अच्छा लगा कुछ लोगों ने जिन्होंने भी साथ दिया होगा। प्लीज़ डू कमेंट कि कैसा रहा 2013 वाला। कल से 2014 का स्टार्ट हो जाएगा, तो टाइमली अगर मुझे थोड़ा फीडबैक दे दोगे तो मैं 2014 का स्टार्ट करने से पहले उनमें चेंजेस करने की कोशिश करूँगा। The one thing that I will not be doing is sharing this P D F. मैं चाहता हूँ कि आप लोग साथ साथ सुनते सुनते पढ़ते पढ़ते आप इसको नोट डाउन करो। That is going to help you more. See it's very easy to share the P D F, ठीक है ना। कुछ लोग होते हैं ना वो बहुत ईजी जल्दी चीज़ों को मांग लेते हैं ना, उनको जब चीज़ें जल्दी मिल जाती है ना कुछ नहीं करते। यू नो दिस कि आप इसको बस इग्नोर करोगे। जब आपको लगता है ना कि यार बैठ के देखना पड़ेगा, सुनना पड़ेगा, नोट डाउन करना पड़ेगा, तब आप अपने आप उसको काम करते हो and it works for you. ये कभी कोशिश करके देख लो, आपको सारी बुक्स मिल जाती है ना एक ही दिन के अंदर, वो नहीं पढ़ते आप। जब एफर्ट करना पड़ता है ना बुक को खरीदने के लिए, पाने के लिए, तो पढ़ी भी जाती है। ये सबके साथ होता है, ये इसमें कुछ गलत नहीं है, ये साइकोलॉजी काम ही ऐसे करती है। This is how we human beings are. तो I will wait for the feedbacks, अगर हो सके तो प्लीज़ फीडबैक देना, क्योंकि मुझे लगता नहीं कि सबने कवर किया होगा। It's very painful to sit for this this long and watch the videos. I will see. Thank you very much, all the best.